Right then, uh, so hello everyone and welcome to this session. स्वागत है जी आप सभी का आज के session में। शुरू करें आज की वार्तालाप। ओके, आगे सभी बच्चे, वॉइस डन राइट। <clears throat> तो यार आज हम लोग algebra के अपने पोर्शन को, ठीक है, algebra जो हमारा चल रहा है उसको हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं और आगे कुछ एक बातें कर लेते हैं algebra से रिलेटेड। ठीक है जी, शुरू करें। सबसे पहले हाय हेलो गुड आफ्टरनून वगैरह जो भी है, प्रणाम प्रणाम जी सभी बच्चों को। ठीक है, चलो जी मुद्दे पे आते हैं। अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इसका ध्यान रखना। आपके कोई भी डाउट है, कुछ भी पूछना है या फिर मेरी क्लासेस के शेड्यूल, कब क्लास स्टार्ट हो रही है एंड ऑल, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो यू कैपिटल है, आर कैपिटल है, अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन। चलो मुद्दे पे आते हैं, आगे की कहानी सुनना। अभी तक हम लोग लॉग में क्या क्या कर, सॉरी algebra में हम लोग क्या क्या कर चुके हैं और क्या करने वाले हैं, एक बार उसके ऊपर हम लोग वन बाय वन डिस्कशन कर लेते हैं। ठीक है, थोड़ा सा एक क्लैरिटी बनी रहे। तो अपन ने स्टार्ट किया, हम लोगों ने स्टार्ट किया दैट इज algebra. तो algebra में सबसे पहले मैंने आपको पढ़ाया लॉग, राइट, सभी बच्चों को क्लियर था लॉग की पूरी कहानी। तो लॉग का पहले मैंने सेशन रखा, लॉग को पूरी तरह समअप किया और फिर हमने उसके पीवाईक्यूज किए। फिर हम लोगों ने क्या किया, लॉग के किए पीवाईक्यूज, राइट। और बाकी जो मेरे टॉप टेन क्वेश्चन की सीरीज चलती है उसमें टाइम टू टाइम मैं लॉग की प्रैक्टिस कराता रहता हूं ताकि चैप्टर आप लोगों के टच में बना रहे। फिर हम लोगों ने अगला सेक्शन पिक किया that is sequence and series. और जो भी बच्चे पढ़ते हैं उन्हें पता है कि इन डेप्थ इन डिटेल लगभग सारी वैरायटी के ऊपर मैं बातें कर लेता हूं। फिर मैंने आपको sequence and series के कराए पीवाईक्यूज, लेकिन अभी सीक्वेंस सीरीज के जो पीवाईक्यूज हैं उसका एक सेकंड पार्ट आना है क्योंकि अभी वो कंप्लीट नहीं हुए हैं। ठीक है, अभी पीवाईक्यूज थोड़े से रहते हैं, आ, 2019, 2020 एंड 2021 के पीवाईक्यूज अभी रहते हैं सीक्वेंस सीरीज के। तो वो मैं किसी दिन एक, आ, कल परसों में एक सेशन में शेड्यूल कर दूंगा, आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, तो आप लोग sequence and series का वो सेशन देख लेना। अब थर्ड हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं दैट इज linear equation. ठीक है, उसके बाद जाएंगे क्वाड्रेटिक पे, उसके बाद हम लोग मॉडुलस, इनइक्वालिटी, फंक्शन, ग्राफ, ये सारी चीजें समअप कर लेंगे। ठीक है, बाकी यार आप सबको परेशान होने की जरूरत नहीं है, अक्टूबर से आगे नहीं जाएगा। ठीक है, और मेरा ये कहना है कि बाकी चीजें आप बहुत जल्दी में पढ़ रहे हो राइट नाउ क्योंकि टाइम कम है। जैसे एरिथमेटिक आप काफी तेजी में समअप कर रहे हो या ज्योमेट्री या जो भी चीजें हैं, लेकिन जो algebra है क्योंकि इसमें परेशानी बहुत होती है बच्चों को, उसका सबसे बड़ा रीजन है कि बहुत जल्दबाजी में बच्चे ना चैप्टर्स को खत्म करते हैं। Algebra भी एक ऐसा चैप्टर है जिसे बच्चे बहुत तेजी में खत्म करते हैं, जिसकी वजह से उन्हें पूरी नॉलेज नहीं होती है। तो ये चीज ध्यान रखो, आपको कंप्लीट नॉलेज होना जरूरी है किसी भी चैप्टर की कंप्लीट नॉलेज। तो इसलिए algebra को जैसा पेस है वैसे ही चलने दो कि यार जितना पढ़ रहे हो लेकिन पूरी कंप्लीट नॉलेज के साथ आप आगे बढ़ रहे हो, बहुत तेजी में खत्म नहीं कर रहे। क्लियर है ये बात सभी बच्चों को? ठीक है, तो इसका प्लीज आप सभी बच्चे ध्यान रखना, परेशान होने की ज्यादा जरूरत नहीं है। अब मैं बात शुरू करता हूं दैट इज linear equation पे। तो शुरू करें जी डिस्कशन। ठीक है, आकाश सर मेरा मॉक अच्छा नहीं जा रहा। आकाश ये प्रॉब्लम कई बच्चों के साथ है, अभी इसके ऊपर मैं बात कर लूंगा, ठीक है। इसके बारे में मैं स्पेशल बात करूंगा कई बच्चों से, ठीक है, जो इस वक्त इस चीज को लेके बहुत परेशान रहते हैं कि सर मेरे mock test में उतने अच्छे स्कोर नहीं आ रहे जितना कि शायद मैं उम्मीद कर रहा हूं, तो उसके ऊपर मैं बात करूंगा, ठीक है। हाँ, इसीलिए मैं algebra अच्छे से कराऊं क्योंकि मुझे पता है अरिथमेटिक में बच्चे कर लेते हैं स्कोर, आता है बच्चों का अरिथमेटिक, ठीक है। ज्योमेट्री algebra ये दो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, arithmetic sorry geometry and algebra, तो इनको ना बहुत तेजी में मत खत्म करो, तरीके से पढ़ो इसको। कर दिया आकाश, मैंने रिप्लाई कर दिया, ठीक है। बोला तो आकाश कि आपके mock test में नंबर नहीं आ रहे, बहुत कॉमन बात है, इसके ऊपर अभी हम लोग डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। session में हो ना आप, आप सिर्फ ये क्वेश्चन पूछने के लिए आए हो या पूरा session भी देखना है? अगर आपको session देखना है तो अभी मैं बात करूंगा इस बारे में, ठीक है। तो पहले एक बार डिस्कशन करते हैं। सर प्लेलिस्ट बनवा दीजिए, बनी हुई है प्रेक्षा, ठीक है, प्लेलिस्ट बनी हुई है algebra की। चलो अब जरा यार मुद्दे पे आते हैं। प्रेक्षा आप एक बार जाओ, एक बार प्लेलिस्ट पे जाओ। जब आप प्लेलिस्ट पे जाओगे, ठीक है, तो उस प्लेलिस्ट को ओपन करना, ठीक है। कई बच्चों को नहीं मिलती, I don't know why. जब आप प्लेलिस्ट पे जाओगे, जैसे ऊपर है ना इस चैनल पे ऊपर दिख रहा होगा होम, वीडियोस, प्लेलिस्ट, तो प्लेलिस्ट पे जाओ। प्लेलिस्ट पे टॉप पे मेरे फोन में मुझे राइट now पजल्स की एक प्लेलिस्ट दिख रही है, जनरल एप्टीट्यूड दिख रहा है, मस्ट सॉल्व फॉर 99 प्लस दिख रहा है, और जस्ट उसको जैसे तीन आपको प्लेलिस्ट दिख रही होंगी, उसके नीचे ये सिंबल है, इसको टिक करो, सारी प्लेलिस्ट ओपन हो जाएंगी। तो चौथे नंबर पे मुझे मेरे फोन में तो यही दिख रहा है, आपके फोन में क्या होगा पता नहीं, फोर्थ नंबर पे ही आपको मेरे algebra की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो वहां जितना भी मैंने टॉपिक अभी तक algebra में कराया वो सब वहां पर अवेलेबल है, ठीक है जी बात। चलो शुरू करें, कोई बात नहीं आकाश, एक बार शुरू करें, अब आ जाए मुद्दे पे। बिल्कुल रचित मैं ले आऊंगा, कोई बात नहीं, मैं वन बाय वन ले आऊंगा। अब शुरू करते हैं, मुद्दे पे आते हैं। सुनना मेरी बात को, देखो सबसे पहले जब मैंने आपको sequence and series पढ़ाया था तो सबसे पहले मैंने आपको सीक्वेंस सीरीज में सारे पार्ट बताए थे ना कि सीक्वेंस सीरीज में क्या क्या करना है। आ, सबसे पहले स्पेशल सीरीज, फिर एपी, जीपी, है ना, एजीपी, ऐसे करके पहले मैंने पूरी लिस्ट आपको बताई थी कि भाई हम लोग सीक्वेंस सीरीज में क्या क्या चीजें पढ़ेंगे। मोटे मोटे तौर पे हमें कहीं ना कहीं चैप्टर की क्लैरिटी थी कि भाई इस चैप्टर में ये ये चीजें होती हैं जो मुझे समअप करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि क्योंकि ना ये मैंने बहुत देखा है Linear और Simple Equation, इसको ना बच्चे बहुत हल्के में लेते हैं। हल्के में लेना मतलब उन्हें यह पता ही नहीं है कि इसमें पढ़ना क्या है। कई बच्चों को पता ही नहीं है कि Linear Simple Equation में आ, मतलब उसके सिलेबस का पार्ट क्या है, Linear और Simple Equation में क्या चीजें पूछी जाती हैं, उसी की क्लैरिटी नहीं है, तो फिर चैप्टर तो स्ट्रांग होगा ही नहीं। तो इसलिए ना आप तीन बातें ध्यान से सुनना। मैं मोटे मोटे तौर पे इसकी कैटेगरी करूं, अगर तीन कैटेगरी में अगर मैं इसको डिवाइड करता हूं तो आपको तीन कैटेगरी के क्वेश्चन क्लियर होने चाहिए। अगर आप ये बोलते हो कि मुझे Linear और Simple Equation आता है, जैसे मैं हमेशा क्या कहता हूं कि भाई कई बच्चे बोलते हैं मेरे mock test में नंबर नहीं आ रहे, उन्होंने सिलेबस पूरी तरह कंप्लीट पढ़ा ही नहीं है, उन्हें लग रहा है कि मैंने पढ़ा है पर नहीं पढ़ा है। एक चैप्टर की पूरी कैटेगरी होती है। तो जब आप Linear और Simple Equation पढ़ते हो तो आपको मोटे-मोटे तौर पे तीन चीजों पे क्लैरिटी होनी चाहिए। नंबर वन आता है वर्ड प्रॉब्लम्स, ठीक है, सबसे ज्यादा important that is word problem, कि आपके सामने क्या होंगी, अलग-अलग तरह की वर्ड प्रॉब्लम्स होंगी और उन्हें मुझे डील करना आना चाहिए। तो नंबर वन आता है दैट इज वर्ड प्रॉब्लम, ठीक है। नंबर टू आता है मेरे पास वो सारी बातें जिसमें होता है ना कि लाइक, uh, टाइप्स ऑफ लाइन होती हैं, ठीक है, टाइप्स ऑफ लाइन होती हैं, मतलब कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज, ठीक है, टाइप्स ऑफ लाइन हो गई। इन शॉर्ट मैं कह सकता हूं बेसिक कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं उन पर बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, बेसिक कुछ प्रॉपर्टीज होती है उन पर बेस्ड क्वेश्चन। जैसे कि आ, आप दो लाइनें बनाते हो तो लाइनें या तो इंटरसेक्टिंग होती हैं या लाइनें पैरेलल होती हैं या लाइन दो लाइनें एक दूसरे पे कोइंसिडेंट होती हैं, उसकी मैं बात कर रहा हूं। और तीसरा आता है हमारे पास, और जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसपे कि बच्चों को नहीं आता इसको सॉल्व करना, दैट इज कि जब वो हमसे कहता है कि नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताओ, क्या बोलता है, नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताओ, जिसमें कभी बोलेगा नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताओ लाइक पॉजिटिव इंटीजर, है ना, पॉजिटिव इंटीजर वाइज बताओ कितने नंबर ऑफ सॉल्यूशन बनेंगे, या सिर्फ इंटीजर लिखा होगा कितने इंटीग्रल सॉल्यूशन होंगे, है ना। आपको क्या करेगा, एक टू वेरिएबल की Linear Equation दे देगा और आपसे पूछेगा बताओ इसके कितने सॉल्यूशन बनेंगे, कितने पॉजिटिव इंटीजर सॉल्यूशन होंगे, कितने इंटीग्रल सॉल्यूशन होंगे। इसके ऊपर हमें काम करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। समझ गए सभी बच्चे? तो अगर मैं मोटे-मोटे तौर पे तीन कैटेगरी करूं तो सबसे पहला होता है वर्ड प्रॉब्लम, दूसरा आप कह लो कि यार जिसमें ना, अ, लाइन से रिलेटेड कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज होती हैं कि लाइनें कोइंसिडेंट कब होती हैं, लाइनें पैरेलल कब होती हैं, लाइनें इंटरसेक्टिंग कब होती हैं वगैरह। या एक जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है that is number of solution बताओ, कि आपको एक Linear Equation देगा और कहेगा इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने होंगे। अब नंबर ऑफ सॉल्यूशन में क्या आएगा, पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन या इंटीग्रल सॉल्यूशन, नेगेटिव इंटीग्रल, ऐसे ऐसे करके बातें करेगा, ठीक है, या नॉन नेगेटिव। एग्जैक्टली शशांक, बात समझ आ गई सभी बच्चों को? तो इन तीन चीजों पे हमें काम करना है सबसे पहले। पहले यहां तक बताओ क्या ये बात क्लियर है? हाँ मैं बताऊंगा अभी ने कि वर्ड प्रॉब्लम क्या होती है, इसके ऊपर मैं बात करूंगा। क्या यहां तक क्लियर? एक होता है ना कि चैप्टर की पहले क्लैरिटी होनी चाहिए कि भाई मुझे ये चैप्टर करना है तो इस चैप्टर में करनी क्या-क्या चीजें हैं, मुझे क्या-क्या चीजों पे काम करना है, वो क्लैरिटी सभी को हो गई, ठीक है। अब मेरी आगे की बात सुनना, अब पहले आगे की बात सुनना। मैं आपको एक बेसिक सी चीज बता देता हूं कि ये Linear का मतलब क्या है, ठीक है, वो सुनना, ठीक है। अब जरा आगे की बात सुनना। देखो अब यहां पे डिस्कशन करते हैं, देखो ध्यान से सुनना मेरी बात को। सबसे पहले तो ये जो वर्ड है equation, बहुत बेसिक सी बात मैं आपको बता रहा हूं ताकि किसी बच्चे को छोटी मोटी कंफ्यूजन ना हो। सबसे पहले वर्ड आता है equation. Equation का मतलब क्या होता है? Equation का सिंपल सा मतलब है, देखो जी दो चीजें होती हैं, एक होता है एक्सप्रेशन। पहले मैं दो ना दो चार बेसिक बेसिक सी बातें बताता हूं, बहुत बेसिक लेवल की बात है, है ना, मतलब एग्जाम के पॉइंट से इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ नॉलेज होनी चाहिए। एक होता है एक्सप्रेशन, एक होता है equation, एक होता है एक्सप्रेशन और एक होता है equation, ठीक है।
एक्सप्रेशन क्या होते हैं? जैसे मान लो मैंने आपके सामने लिखा two x square plus three x plus five, that's it. ये क्या है? ये एक एक्सप्रेशन है। और वहीं अगर मैं लिखता हूं two x square plus three x plus five equal to seven, तो ये क्या है? ये एक equation है। पहले ये बात क्लियर है, equation और एक्सप्रेशन दो अलग बातें होती हैं। ये equation होती है जिसमें इक्वल टू का साइन होता है, लेफ्ट हैंड साइड होती है, राइट हैंड साइड होती है, उसे हम equation कहते हैं। और ये मेरा एक्सप्रेशन होता है जिसमें इक्वल टू में कुछ नहीं होता। यस और नो, जयंत, रिदम वगैरह जो भी बच्चे हैं, फटाफट से चैट में लिख दो हाँ सर, बेहद टुच्चे लेवल की बात थी, ये हमें पता है ऑलरेडी, पता है सबको, राइट। आगे की बात सुनना। अब जब हम कोई equation बनाते हैं, अब जैसे मैं कोई equation बनाता हूं, तो equation बनाते वक्त डिपेंड ये करता है कि आप कितने वेरिएबल उठा रहे हो। equation बनाते वक्त डिपेंड करता है आप कितने वेरिएबल बना रहे हो। उसके लिए छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, ठीक है, एकदम छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं कि इस पे बात करना, ये जो वेरिएबल है ना, वेरिएबल, जरा इसके ऊपर बात करते हैं, वेरिएबल। अब मेरी बात को सुनना, देखो सिंपल सी बात है, मान लो, मान लो आपने सोचा कि ना मैं क्या करूंगा, आपने ऐसा सोचा कि यार मैं ना एक दुकान खोलूंगा, एक दुकान होगी, ठीक है, आप एक शॉप खोलने की सोच रहे हो और उस शॉप में आप क्या करोगे, टी शर्ट बेचोगे। आपने सोचा यार एक शॉप होगी उसमें मैं टी शर्ट बेचूंगा, ठीक है। अब आपने एक शॉप खोली तो उसका एक फिक्स खर्चा होगा। फिक्स खर्चा जैसे उस शॉप का कुछ रेंट होगा, वहां पर आप साफ सफाई के लिए कुछ वर्कर रख दोगे। मान लो आपने एक वर्कर रखा जो झाड़ू पोछे का काम करेगा, साफ सफाई करेगा। मान लो उस दुकान का रेंट है तीन हजार रुपए, ठीक है, शॉपकीपर जो है वो जो वर्कर है, मान लो वो पांच हजार रुपए लेता है कि जी मैं पांच हजार रुपए लूंगा, साफ सफाई कर दूंगा, मतलब आपका हेल्पर हूं मैं। तो ये जो खर्चा है दैट इज आठ हजार रुपए। ये आठ हजार रुपए फिक्स खर्चा है, ये फिक्स है, तो ये कांस्टेंट है या वेरिएबल है? जैसे आपको ये देखना कि भाई मेरा हर महीने का कितना खर्चा आएगा इस दुकान को चलाने के लिए, मेरा हर महीने का जो खर्चा है उसमें ये जो आठ हजार रुपए हैं ये कांस्टेंट है, यस और नो? ये चीज कांस्टेंट है, ये तो आप बदल नहीं सकते भाई। आठ हजार रुपए अगर रेंट तीन हजार का है तो तीन हजार देना ही पड़ेगा आपकी, चाहे एक भी टी शर्ट ना बिके, चाहे आप हजार टी शर्ट बेच दो, आपको तीन हजार का रेंट तो देना पड़ेगा, आपको इस वर्कर की सैलरी देनी पड़ेगी। तो जब भी हम कोई equation बनाते हैं तो उसमें एक चीज होती है कांस्टेंट जो बदल नहीं सकती। अच्छा, अब एक चीज है वेरिएबल। वेरिएबल क्या है? ठीक है, हाँ बिल्कुल अनन्या, मैंने क्या बोला अनन्या कि जब भी हम कोई equation बनाते हैं तो उस equation में एक चीज होती है जिसे हम लोग कहते हैं कांस्टेंट। जैसे कि आपने अगर एक दुकान खोली, अब उस दुकान में जो रेंट जाएगा, उस दुकान का जो रेंट है मान लो तीन हजार रुपए, आपने एक वर्कर रख लिया कि भाई ये मेरे घर, दुकान में ना साफ सफाई करेगा या मेरा हेल्पर है बेसिकली, ठीक है, तो वो आपसे कहता है जी मैं महीने का पांच हजार रुपए लूंगा। तो इस तरीके से आठ हजार रुपए तो फिक्स खर्चा हो गया ना आपका, इसे तो आप बदल नहीं सकते, आपको तीन हजार का रेंट देना ही पड़ेगा, चाहे आपकी एक भी टी शर्ट ना बिके, राइट, चाहे आप हजार टी शर्ट बेचो, ये तीन हजार और ये पांच हजार, मतलब कि आठ हजार रुपए तो आपको खर्च करना ही करना है, राइट। तो ये कांस्टेंट है। अब दूसरी चीज आती है कि जब मैंने ये सोचा कि यार मैं टी शर्ट खरीद, ऑब्वियसली मैंने टी शर्ट बेचनी है, तो मैं कहीं से टी शर्ट खरीद के लाऊंगा और अपने एरिया में वो टी शर्ट्स बेचूंगा।
मैं कहीं से टी शर्ट खरीद के लाऊँगा और अपने एरिया में उन टी शर्ट्स को बेचूँगा। अब मान लो जहाँ पे मैं टी शर्ट खरीदने के लिए गया तो उसने बोला कि जी एक टी शर्ट जो है ना, जो कॉस्ट है एक टी शर्ट का, एक टी शर्ट का कॉस्ट आपको पड़ेगा सौ रुपए। यानी जिस जगह में गया, जैसे दिल्ली में एक जगह है गांधीनगर मार्केट, मैं गांधीनगर गया और मैंने सोचा वहाँ से सस्ते में टी शर्ट लाऊँगा और अपने यहाँ पे बेचूँगा। तो जब मैं वहाँ गया तो उसने बोला जी एक टी शर्ट सौ रुपए की है। अब एक बात बताओ, मैं वहाँ से कितनी टी शर्ट उठा के लाऊँगा, क्या ये चीज वेरिएबल है या कांस्टेंट है? एक होता है ना वेरिएबल, तो ये वेरिएबल में आएगा या कांस्टेंट में आएगा? जैसे कि मेरी दुकान का रेंट और वर्कर, ये तो मेरा फिक्स खर्चा है, दैट इज आठ हजार रुपए देने ही देने हैं। लेकिन मैं कितनी टी शर्ट वहाँ से खरीद के लाऊँगा ये वेरिएबल है कि मैं उस दुकान से कितनी टी शर्ट खरीद के लाता हूँ, राइट है। अब मान लो कि मेरा जो बजट है, यहाँ तक समझ में आ गया, ये वेरिएबल पार्ट है, ये कांस्टेंट पार्ट है। अब मान लो जो मेरा बजट है कि मैंने, हर किसी का एक बजट होता है यार कि भाई मैंने दुकान चलानी है, अब इस दुकान को चलाने के लिए मान लो मैंने सोचा कि यार मैं चालीस हजार रुपए इन्वेस्ट कर सकता हूँ, मैं एक महीने का चालीस हजार रुपए इस दुकान में लगा सकता हूँ। तो वो जो चालीस हजार रुपए मैं उस दुकान में लगा रहा हूँ उसके दो कॉस्ट आएँगे। एक है कांस्टेंट, दैट इज आठ हजार रुपए तो जाने ही जाने हैं, ठीक है। मैंने सोचा कि मैं दुकान में, अपनी इस दुकान में एक महीने का चालीस हजार रुपए इन्वेस्ट करूँगा, तो उन चालीस हजार रुपए में आठ हजार रुपए तो कांस्टेंट है और बाकी मैं टी शर्ट कितनी लाऊँगा वो वेरिएबल है, वो पार्ट वेरिएबल है। अब वो कितनी टी शर्ट होंगी, अगर एक टी शर्ट सौ रुपए की है तो मान लो आप एक्स टी शर्ट लेकर आए तो हंड्रेड एक्स, तो आप कितनी टी शर्ट लेकर आओगे, दैट इज चालीस हजार में से आठ हजार माइनस किया, थर्टी टू थाउजेंड आ गया, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, यानी कि आप thirty two hundred T shirt लाओगे। तो मैं यहाँ पर आपको बताना यह चाह रहा हूँ कि ये चीजें होती हैं जिस वजह से हम लोग इक्वेशंस बनाते हैं। कि अगर कोई हमसे पूछ रहा है कि भाई तुम एक महीने का चालीस हजार रुपए दुकान में लगाओगे, आठ हजार तो तुम्हारा कांस्टेंट हो गया क्योंकि रेंट और वर्कर को देना है, एक टी शर्ट सौ रुपए की पड़ती है, तो बताओ कितनी टी शर्ट लेकर आओगे, तो फिर आप सॉल्व, सॉरी थ्री ट्वेंटी आएगा, सॉरी थ्री ट्वेंटी आएगा। क्या ये बात सभी को समझ आई? क्या ये बात सबको समझ आ गई है? यस और नो एक बार बता दो चैट के थ्रू, क्या ये बात सभी बच्चों को क्लियर है? तो मैंने क्या करा, मैंने यहाँ पर क्या बनाई, ये जो मैंने बनाया है ये क्या बनाया है, तो मैंने ये बनाई है equation. ये मैंने क्या बनाई है, equation. इस equation में वेरिएबल कितने यूज किए मैंने, इस equation में मैंने वेरिएबल यूज किया है सिर्फ एक, इसमें सिर्फ मैंने एक वेरिएबल यूज किया है। तो इस equation को मैं क्या बोलूँगा, इस equation को मैं बोलूँगा क्या, एक और चीज सुनना, ये equation होगी, इसमें एक वेरिएबल यूज किया, ठीक है। अब सुनो बात को, अब मान लो कि आप टी शर्ट के साथ साथ जीन्स का भी काम करते हो, मान लो आप टी शर्ट के साथ साथ आपने सोचा जीन्स भी बेचूँगा। अब जो एक जीन्स का कॉस्ट है, एक जीन्स का कॉस्ट मान लो जीन्स है दो सौ रुपए की, जीन्स दो सौ रुपए की है, ठीक है। अब equation क्या बनेगी, अब क्या equation बनेगी कि सर अगर तो मैं जो टी शर्ट है, अगर मैं X number of T shirt लाता हूँ तो टी शर्ट कितने की पड़ेगी, हंड्रेड एक्स की। अगर सर मैं नंबर ऑफ जीन्स वाई लेकर आता हूँ नंबर ऑफ जीन्स y लाता हूं तो एक जीन्स दो सौ रुपए की है, तो जीन्स में कितना खर्चा चला गया, दैट इज टू हंड्रेड वाई। और फिर सर मेरा कांस्टेंट खर्चा जो कि आठ हजार रुपए हर महीने का है and that is equal to चालीस हजार रुपए। तो मैंने एक और equation बनाई, तो मैंने दो इक्वेशंस बनाई है और इन दोनों equation में ये जो मैंने दो equation बनाई है, इस equation में वेरिएबल एक था और इस equation में वेरिएबल कितने हैं, दैट इज दो वेरिएबल है। तो इन्हें कहते हैं इक्वेशंस बनाना कितने वेरिएबल में, एक वेरिएबल, दो वेरिएबल, तीन वेरिएबल, पांच वेरिएबल, पचास वेरिएबल, कितने वेरिएबल। समझ गए क्या? यहां तक सबको समझ आ गया कि equation क्या होती है और उसमें वेरिएबल का पर्पस क्या होता है, वेरिएबल लेने का पर्पस क्या होता है। बढ़िया, ठीक है, अच्छा शुक्रिया जी विक्की कौशल। डन है, डन है, डन है, खत्म करूं बात यहां पे। अच्छा, अब ना एक बात और निकल के आती है, अब एक छोटी सी बात और निकल के आती है, क्या वो भी सुन लो लगे हाथ, यहां तक पूरी कहानी समझ आई। अब लगे हाथ एक छोटी सी बात और सुन लो। तो मुझे समझ में आ गया कि अच्छा सर मतलब equation होती है, मैं डिपेंड करता कितने वेरिएबल ले रहा हूं। अब ना एक बात और निकल के आती है कि जब आप वेरिएबल लेते हो, जैसे मान लो मैंने लिखा x plus five equal to suppose मैंने, अ, टेन लिख दिया, तो ये मैंने एक equation लिखी है जिसमें एक वेरिएबल है, लेकिन बात को सुनना, ये जो वेरिएबल मैंने लिखा है इसके ऊपर पावर कितनी है। एक चीज होती है डिग्री, एक चीज होती है जिसे हम कहते हैं डिग्री। डिग्री का मतलब क्या होता है? डिग्री का मतलब होता है हाईएस्ट पावर। क्या होता है? दैट इज हाईएस्ट पावर। तो अगर मैंने जैसे equation लिखी, इस equation में वेरिएबल जो x है उस पे हाईएस्ट पावर कितनी है? वन, तो इस equation की डिग्री वन है। अगर मैंने लिखा मान लो x cube minus three x square plus पांच, ठीक है ना, इक्वल टू सत्रह, अब इसकी डिग्री कितनी है? डिग्री मतलब हाईएस्ट पावर। हाईएस्ट पावर कितनी दिख रही है आपको? तीन, तो इस equation की डिग्री कितनी है? तीन है। अगर मैंने आपके सामने लिखा x square minus two equal to zero, ये जो मैंने लिखा है इसमें वेरिएबल के ऊपर हाईएस्ट पावर कितनी है? दैट इज डिग्री, इस पे दो है, इस पर डिग्री कितनी है? दो है, राइट। तो यहां से हमें समझना है क्या, तो हमें यह समझना है, यहां पर मैं लिख देता हूं शॉर्ट में, तो यहां से मुझे यह समझना है कि अगर तो मेरी जो इक्वेशंस हैं उनमें जो डिग्री है, अगर डिग्री है एक, तो उस equation को हम लोग क्या कहते हैं? उस equation को हम लोग कहते हैं Linear equation. क्या कहते हैं? Linear equation. अगर किसी equation में डिग्री है दो, तो उसे हम लोग कहते हैं क्वाड्रेटिक equation. क्या कहते हैं? Quadratic equation. अगर डिग्री है तीन, तो उसे हम लोग कहते हैं क्यूबिक equation या पॉलिनोमियल है तो पॉलिनोमियल भी बोल सकते हो। और अगर चार है तो उसे हम लोग कह देते हैं बाय क्वाड्रेटिक। क्या कहते हैं? दैट इज बाय क्वाड्रेटिक। और चार से ऊपर अगर डिग्री है ना, अगर डिग्री मान लो मोर देन फोर है, चार से ज्यादा डिग्री है, तो उसे हम लोग सिंपल पॉलिनोमियल बोल देते हैं, ठीक है। तो हम उसे पॉलिनोमियल, मतलब मैं अगर बात करूं Linear हो गया, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक, या इसको छोड़ो यार मोर देन फोर, इतना ही ध्यान रखो आप फिलहाल में।
क्या ये बात सभी बच्चों को समझ आ गई? बेसिक सी बातें करी है मैंने, अभी कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं करी है, सिंपल। तो मेरे हिसाब से सबसे पहले क्लैरिटी होनी चाहिए कि भाई Linear Equation मतलब क्या, Linear Equation मतलब क्या, वो मैं आपको क्लियर करना चाहता था, ठीक है। नहीं, तीन से ऊपर नहीं देंगे, उसको टेंशन मत लो अभिषेक आप, ठीक है। यहां तक की कहानी हमें समझनी थी, ये सब समझ आ गया आप सभी बच्चों को। अच्छा सच बताना यार, मैक्सिमम पता थी ना बातें, जितनी बातें मैंने बोली ऑलमोस्ट बातें, मतलब ठीक है बेसिक लेवल पे तो पता ही थी ना, कुछ एक टर्म आपको थोड़ी लगी होंगी, अच्छा डिग्री मुझे नहीं पता था, ऐसा कुछ होगा, बट मोटे मोटे तौर पे तो ऑलमोस्ट सारी बातें आप सभी बच्चों को पता थी, पता थी ना। बहुत अच्छे, हाँ इतना तो मैं जानता हूं यार अपनी ऑडियंस को कि कितना आप सबको ऑलरेडी पता होगा, ठीक है, बढ़िया। अब जो मुझसे, मुझे आपसे नेक्स्ट पॉइंट पे बात करनी है वो सुनना, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, वो सुनना। देखो अब जो मैं आपको कह रहा था ना वर्ड प्रॉब्लम, वर्ड प्रॉब्लम पे मैं बात कर रहा था। जैसे मैंने स्टार्ट किया और मैंने आपसे बोला कि यार जब हम लोग ये चैप्टर करेंगे तो सबसे पहले हम करेंगे वर्ड प्रॉब्लम्स। क्या करेंगे? वर्ड प्रॉब्लम पे बात करेंगे। अब ये वर्ड प्रॉब्लम क्या होती है उसको सुनना। देखो यार सबसे पहले ना मैं बहुत बेसिक लेवल की वर्ड प्रॉब्लम आपको नहीं कराऊंगा, मैं पहले ही बता देता हूं, क्योंकि मुझे पता है उसमें आपका टाइम वेस्ट होना है और उतनी बेसिक लेवल की equation ना कोई भी बच्चा कर लेता है। तो यहां मैं आपको जबरदस्ती खुश करने के लिए नहीं बैठा हूं कि मैं बेसिक बेसिक सी चीजें यूट्यूब पे कराता रहूं और आप लोग भी खुश होते रहो कि अरे मेरे आंसर आ रहे हैं, मेरी cat की तैयारी हो रही है, और पता लगे एग्जाम में कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। अब बेसिक सी equation से मेरा क्या मतलब है, जैसे आपने टेंथ क्लास में ऐसे बहुत क्वेश्चन किए होंगे, मैं लिख देता हूं, मैंने आ, अपने आज के असाइनमेंट में वो क्वेश्चन नहीं रखे उतने बेसिक लेवल के, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि बेसिक लेवल से मेरा क्या मतलब है। अब जैसे मैं मान लो आपसे कहूं कि तीन बैट एंड चार बॉल, ठीक है, तीन बैट चार बॉल, कुछ भी ऐसे लिख देता हूं, पच्चीस सौ रुपए के हैं, ठीक है, पच्चीस सौ रुपए के हैं, और दो बैट एंड आ, कितने बोलूं मैं, तीन बॉल, दो बैट तीन बॉल कितने रुपए के हैं, मान लो पंद्रह सौ रुपए के हैं, ठीक है। तो मैंने पूछा बताओ एक बैट का कॉस्ट, आप में से कितने बच्चों को लगता है सर ये तो मैं कर दूंगा, अब ये चीजें थोड़ी सीखूंगा सर मैं cat में, यस और नो। ऐसी बेसिक सी equation आप बना नहीं दोगे क्या? ऐसी बेसिक सी equation आप सभी बच्चे सॉल्व नहीं कर सकते? अब मैं आपसे पूछूं कि बताओ एक बैट का कॉस्ट कितना हुआ, राइट, या फिर एक बॉल का कॉस्ट कितना हुआ, राइट ना, ये आप सभी कर सकते हो यार, यस और नो कर सकते हो, सिंपल सी बात है। आप कहोगे कि सर देखो सर बैट का जो कॉस्ट है मान लो वो एक्स रुपए है, तो तीन बैट हो गए थ्री एक्स रुपए के, एक बॉल वाई रुपए की है तो चार बॉल हो गई फोर वाई रुपए की, और इस तरीके से बना दैट इज पच्चीस सौ, ठीक है। फिर सर दो बैट जो हैं वो टू एक्स रुपए के हैं और जो तीन बॉल है वो थ्री वाई की हो जाएंगी, दैट इज पंद्रह सौ, और फिर एलिमिनेशन से आप सॉल्व कर लोगे।
हो जाएगा यार, ये दो equation बन गई, बस इसको सॉल्व करके एक्स वाई निकाल लेना एलिमिनेशन से। तो ऐसे बेसिक लेवल की वर्ड प्रॉब्लम मैं आपको नहीं कराऊँगा, क्योंकि ऐसे बेसिक लेवल की यार हर कोई कर लेता है, तो बिना मतलब मैं आपको खुश नहीं करना चाहता, टुच्चे से क्वेश्चन करा करा के थोड़े अच्छे क्वेश्चंस करेंगे। क्या पहले तो ये बता दो, बात क्लियर है सभी को? तो वर्ड प्रॉब्लम से मेरा ये मतलब है, वर्ड प्रॉब्लम कहने से मतलब मेरा ये है, राइट, जिसमें बहुत बेसिक लेवल की वर्ड प्रॉब्लम मैं नहीं दूँगा, क्योंकि बेसिक सी equation बनेंगी, आप लोग कर लोगे, ठीक है। अच्छा, एक छोटी सी बात और मेरी सुन लो, ठीक है, एक छोटी सी बात और सुन लो, फिर हम लोग क्वेश्चंस पे आते हैं, ठीक है। एक छोटा सा पॉइंट आप मेरा और सुन लो, क्योंकि मैं दो तीन पॉइंट चाहता हूँ ना कि यार मैं उसमें टाइम ना वेस्ट करूँ, तो मैं इसलिए आपसे जानना चाहता हूँ। सबसे पहले ऐसे बेसिक लेवल की क्वेश्चन नहीं करेंगे। दूसरा पॉइंट है यार, वो और सुन लेना, ठीक है। आप बच्चे मुझे बताना कैलकुलेट करके, रुको मैं ना आपको बताता हूँ। एक बात बताओ, अगर मैंने लिखा eight x minus y equal to seven और fourteen x minus three y is equal to one, जरा एक्स वाई की वैल्यू बताना क्या आएगी, जरा एक्स वाई की वैल्यू बताओ क्या आएगी, एक बार फटाफट से बताओ। अगर मैंने लिखा eight x minus y equal to seven, fourteen x minus three y is equal to one, तो इसको सॉल्व करके एक्स वाई की क्या वैल्यू आएगी? ठीक है अभिषेक, कर लेंगे बात, बताना यार फटाफट से। इस equation को सॉल्व करके एक्स वाई क्या आएगा? ओके, सो अभिषेक का कहना है एक्स की वैल्यू टू और वाई की वैल्यू नाइन, बाकी फैक्ट्स का कहना है एक्स की वैल्यू टू, एक्स की वैल्यू टू और वाई की value x two nine seven क्यों बोल रहे हो यार, two nine two nine two nine two nine valid है। ये मैंने आपको पता है क्यों दिया है, ये मैंने क्यों दिया है वो सुन लेना, पहले मैं आपको बता देता हूँ। जब आप इस equation को सॉल्व करते हो तो हम लोग लगाते हैं एलिमिनेशन मेथड, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, किसी भी equation को एक नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, और कोई भी वेरिएबल को सेम कर देते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर या तो मैं x को सेम कर सकता हूँ या y को, तो मुझे लगा y को सेम कर देते हैं। ये जो equation है इसमें मैं थ्री मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो जब मैं इसमें थ्री मल्टीप्लाई करूँगा तो मल्टीप्लाई करने पे equation क्या बन जाएगी, तो ये equation बन जाएगी that is twenty four x minus में three y is equal to में ट्वेंटी वन, और नीचे चल रहा है fourteen x minus three y equal to one. तो जब आप एलिमिनेशन मेथड लगाओगे तो क्या होगा कि थ्री वाई से थ्री वाई कट जाएगा और टेन एक्स इक्वल टू आएगा ट्वेंटी, यानी एक्स की वैल्यू दो आ जाएगी। अब एक्स की वैल्यू दो आप उठा के equation में डाल दो तो eight into two minus y is equal to seven, तो एट टू ज़ा सिक्सटीन में से सेवन गया तो वाई की वैल्यू नाइन आ जाएगी। क्या इतना काम आप सभी बच्चे कर लोगे?
ये मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि अभी जब मैं आपको वर्ड प्रॉब्लम कराऊंगा ना, तो जब मैं equation लिखूंगा ना Linear equation, तो मैं उसका डायरेक्ट आंसर लिख दूंगा। मैं वो Linear equation आपको हर क्वेश्चन की Linear equation सॉल्व कर करके नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि ये बेसिक सी बात है, मुझे लगता है आप लोग खुद कर सकते हो। चलेगा यस और नो? क्या जो आने वाले वर्ड प्रॉब्लम्स हैं उनमें जो equation बनेगी, तो क्या मैं हर equation को सॉल्व करके दिखाऊं आपको? नहीं ना, खुद कर लोगे, राइट? क्योंकि टाइम वेस्ट होगा, टाइम वेस्ट होगा। अच्छा दूसरी बात सुनना, जब आप Linear equation सॉल्व करते हो तो मेरा यह मानना है कि यार एक ही लाइन में लिखा करो जो लिखना है, इतना टाइम पास मत किया करो। ये सब चीजें ना इतनी सजावट नहीं करनी है, है ना। ये हम कोई स्कूल का प्रोजेक्ट नहीं बना रहे ना कि ऐसे सजावट करके, ठीक है, यहाँ पे फूल पत्ती भी बना दिए कि मैम खुश हो जाएंगी, ठीक है, वो खुद कर लेना मेरे भाई। जैसे सुनना, ये equation है, ऑरली कर लिया करो ये सब चीजें कि आपको ये रहा कि चलिए यार यहाँ तीन इंटू करूंगा, साइन चेंज करूंगा, राइट, तीन इंटू करूंगा, वाई तो वाई कट ही जाना है, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में से फोर्टीन गया टेन एक्स हो जाएगा, ये ट्वेंटी वन में से वन गया तो ट्वेंटी हो जाएगा और एक्स की वैल्यू टू हो जाएगी, ठीक है, चलेगा। चलो अब आते हैं क्वेश्चंस पे। चलो तो अब आ जाएं जरा क्वेश्चन पे आते हैं, शुरू करें। तो अब वर्ड प्रॉब्लम, आज की क्लास में वर्ड प्रॉब्लम करेंगे, ग्यारह बारह वर्ड प्रॉब्लम है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, ट्राई करना, ठीक है। और पहले आप लोग ट्राई करना, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। तो शुरू करते हैं आज की वार्तालाप, आज के क्वेश्चंस। चलो पहला क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस तरह का, आपके ऑप्शंस हैं, आपके ऑप्शंस हैं three thirty one, three thirty two, three thirty three और इनसफिशिएंट डेटा। आईडी का मतलब है इनसफिशिएंट डेटा। तो आपके सामने ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन three thirty one, three thirty two, three thirty three या आईडी। आईडी का मतलब है इनसफिशिएंट डेटा। आप बताओ क्या आंसर होना चाहिए। पूरे डेढ़ से दो मिनट है आपके पास, आप लोग ट्राई करो। मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूं still. one thousand chocolate are to be distributed among the student of a class. It was observed that when some student were given three chocolates each and the remaining student were given four chocolate each, then three chocolates remained. What can be the maximum number of student in the class? Screen अच्छे से विजिबल है ना? ये मैंने ब्लैक पे व्हाइट कलर से किया, ठीक है ना? मतलब क्वेश्चन यार एक बार बताना, विजिबल है ना सभी बच्चों को? क्वेश्चन अच्छे से विजिबल है ना? बढ़िया, ओके, तो स्टार्ट करते हैं। अभी अभिनय आपका कहना है थ्री थर्टी थ्री, ओके। विवेक आपका कहना है थ्री थर्टी टू, ओके।
अभिषेक आपका कहना है 332, सी ऑप्शन 333, 332, मतलब मिक्स आंसर दे रहे हो आप लोग। कुछ बच्चे 333 कह रहे हैं, कुछ 332 कह रहे हैं। वैसे पता है क्या, मुझे ऐसा लग रहा है ना, मुझे ऑप्शंस नहीं देने चाहिए आज की क्लास में आप लोगों को। क्या कहते हो यार, मैं सोच रहा हूं आज की क्लास में ना ऑप्शन नहीं देता हूं आपको, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में टीटा फॉर्म में ज्यादा आते हैं। जो ये सब क्वेश्चन होते हैं ना वर्ड प्रॉब्लम्स, ये एग्जाम में टीटा फॉर्म में ज्यादा पूछे जाते हैं। क्या कहते हो, टीटा फॉर्म में रखूं क्वेश्चन सारे? क्योंकि एग्जाम में ना टीटा फॉर्म में आते हैं, और एक्चुअली क्या होता है ना, ऑप्शन दो ना तो बच्चा ऑप्शन से हिंट लेके करता है। अब एग्जाम में आएगा टीटा फॉर्म में, मतलब ज्यादा चांसेस टीटा फॉर्म के होते हैं, ठीक है। तो मैं टीटा फॉर्म में रखूंगा सारे क्वेश्चन, ठीक है। आज के, आज के सारे क्वेश्चन टीटा फॉर्म में रहेंगे। कुछ बच्चे कह भी सकते हैं कि सर आप तो अपना आलस दिखा रहे हो, आप ऑप्शन ही नहीं लिख के लाए तो सीधा बोलो ना टीटा फॉर्म रखेंगे, ठीक है। <laughs> चलो मुद्दे पे आते हैं, ध्यान से सुनना, बात को समझना। देखो समझे, अब फोकस करते हैं जरा क्वेश्चन पे। देखो मैंने बोला 1000 चॉकलेट है, 1000 चॉकलेट, राइट, और मुझे 1000 चॉकलेट क्या करना है, सारे बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट करना है। मैंने ऑब्जर्व करा जब मैं कुछ बच्चों को, अब ये जो ये वाले जो कुछ बच्चे हैं, ये जो सम स्टूडेंट है, इनको मैं एक्स बोल देता हूं। ये जो सम स्टूडेंट है, मान लो इनको मैंने एक्स बोल दिया, तो इन बच्चों को मैं 3 चॉकलेट देता हूं। तो ये जो सम स्टूडेंट है जिन्हें मैंने एक्स बोला है, इन हर एक बच्चे को मैं 3-3 चॉकलेट देता हूं। तो इन सम स्टूडेंट को कितनी चॉकलेट दी मैंने, दैट इज थ्री एक्स। देखो यार, पहले मैं आपको सजेस्ट कर दूं, अपना ना मेन फोकस आज के जो क्वेश्चन होंगे उनमें थोड़ा equation पे रखना, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत ये आ रही है कि ओवर ये short trick short trick short trick, इनके चक्करों में ना बच्चे कहीं ना कहीं जो बेसिक सी इक्वेशंस बनती है ना, जो बेसिक सी बनती है बिल्कुल equation, उनके दिमाग से वो थॉट प्रोसेस खत्म ही हो चुका है, जिसकी वजह से उन्हें mock test में बहुत दिक्कत आती है। तो ये चीज ध्यान रखना, ठीक है, equation पे फोकस करना आपने। देखो तो ये जो सम स्टूडेंट है इनको 3 चॉकलेट मिलती है, तो टोटल कितनी चॉकलेट मिली, थ्री एक्स। अच्छा, अब ये जो रिमेनिंग स्टूडेंट हैं, मान लो ये वाई बच्चे हैं, इनमें हर एक बच्चे को मैं 4 चॉकलेट देता हूं, तो इन रिमेनिंग बच्चों को कितनी चॉकलेट मिलेगी, दैट इज फोर वाई। भाई अगर एक बच्चे को आप 4 चॉकलेट देते हो तो 10 बच्चों को कितनी चॉकलेट गई, फोर इंटू टेन यानी 40। अब आपने टोटल कितनी चॉकलेट बांट दी बच्चों को, three x plus four y, and still 3 chocolate बच जाती हैं, 3 चॉकलेट बच गई। अब 3 चॉकलेट बच गई, 1000 चॉकलेट आप लेके गए थे, 1000 चॉकलेट लेके गए थे, उसमें से 3 चॉकलेट बच गई, तो आपने बच्चों में चॉकलेट कितनी बांटी, तो आप कहोगे सर 1000 में से 3 माइनस कर दो, यानी कि आपने 997 चॉकलेट बांटी है। उम्मीद है बात क्लियर है, कितनी, 997।
अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मुझे बताने what is the maximum number of student. तो भैया टोटल स्टूडेंट कितने हैं, जो टोटल स्टूडेंट है वो कितने हैं, x प्लस वाई है। टोटल बच्चे तो x प्लस वाई है, क्लास के अंदर x प्लस वाई बच्चे हैं। अब एक काम करो, यहाँ पर लिखो थ्री एक्स और ये जो फोर वाई है ना, इसमें थ्री वाई को अलग करो, y को अलग करो। ऐसा क्यों कर रहा हूँ अभी आपको समझ आएगा। अब यहाँ से जब आप तीन कॉमन निकालोगे तो x plus y and plus y equal to nine ninety seven. मतलब कहने का है कि आपको जो वैल्यू निकालनी थी ना, वैल्यू वो किसकी निकालनी है, x प्लस वाई। टोटल बच्चे मतलब x प्लस वाई। तो मैंने equation को थोड़ा ऐसे मोल्ड किया कि मेरे हाथ में x प्लस वाई आ जाए। अब आप क्या करना चाहते हो, आप x प्लस वाई को करना चाहते हो maximum. x plus y maximum कब होगा, x प्लस वाई मैक्सिमम कब होगा, जब y आपका मिनिमम होगा। मेरे भाई y को जितना कम रखोगे x प्लस वाई उतना ज्यादा हो जाएगा, सही बात है। अगर मैं आपके सामने एक टुच्चे लेवल की equation लिखता हूँ, दैट इज की मैंने आपको बोला, मैंने आपको बोला x plus y equal to ten. अगर आप x को मैक्सिमम करना चाहते हो तो y को मिनिमम करना पड़ेगा, y मिनिमम करने पड़ेंगे, राइट। तो इसलिए आप क्या करो, अब y की मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, आपको ये जो x प्लस वाई है इसको मैक्सिमम करना है। इसको मैक्सिमम करने के लिए आपको y की क्या लेनी होगी, मिनिमम वैल्यू। चैट के थ्रू बताना कितना मिनिमम लूँ मैं, y को मिनिमम कितना लूँ, जीरो मत बोल देना क्योंकि भाई नंबर ऑफ बच्चे हैं, नंबर ऑफ बच्चे जीरो थोड़ी हो जाएँगे। अरे नहीं, नंबर ऑफ बच्चे जीरो नहीं होंगे, रिमेनिंग स्टूडेंट एक तो लो यार, एक तो लोगे, तो इसलिए मिनिमम वैल्यू इसकी कितनी ली आपने, वन ले ली। अब अगर आप y की वैल्यू वन ले लेते हो तो x प्लस वाई की वैल्यू क्या आएगी, तो 997 में से 1 माइनस किया 996 डिवाइडेड बाय 3, आंसर आएगा 332। मैं आपको सच बता रहा हूँ, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने ना एक रफ आइडिया लगाया होगा कि सर मैंने ना, मैंने तो ऐसे नंबर सोचे थे सर, मुझे मेरे जो प्रभु हैं वो पथ प्रदर्शित करते हैं, उससे मेरे दिमाग में कुछ नंबर्स आते हैं, तो मैंने तो सर कुछ नंबर सोचे और उस पर मैंने 332 बोल दिया। और वहीं दूसरा बच्चा है जिसने प्रॉपर 2-3 स्टेप लिखे, बट तरीके से लिखे, equation वाइज 2-3 स्टेप लिखे और अपना आंसर निकाला। सबसे सही बच्चा वही है जिसने कि प्रोसेस को फॉलो किया, प्रोसेस को, इस बात का ध्यान रखना। ज्योमेट्री, algebra, अगर ये दो चीजें स्ट्रॉन्ग करनी है ना, तो स्पेशली algebra, जिसके दिमाग में प्रोसेस क्लियर है वो बच्चा algebra में बहुत अच्छा फोड़ कर आता है एग्जाम में। लेकिन जिसके दिमाग में ऑप्शन जो ऐसे ना रैंडम हिट एंड ट्रायल करता रहता है वो बच्चा, अच्छी बात है, मैं उनको गलत नहीं बोल रहा, अच्छी बात है कि आप रैंडम हिट एंड ट्रायल करते हो, आपके आंसर आते हैं, बट यार मेथड पे फोकस किया करो। डन है बात? तीसरा बच्चा ऑप्शन से, हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएँ, अगले क्वेश्चन पे बात करें। ये क्लियर है सभी को?
ठीक है, चलो नेक्स्ट पे आते हैं, अगला ट्राई करो। एक और क्वेश्चन आपके सामने, बहुत ही प्यारा सा छोटा सा क्वेश्चन, ठीक है। देखो यार बेसिकली आज की क्लास में मैंने रखे हैं टोटल 11 क्वेश्चन, पर वो 11 क्वेश्चन मैंने इस हिसाब से रखे हैं कि आपका पूरा दिमाग खुल जाए। ये जो कुछ दिमाग बंद हो गया ना बच्चों का इस शॉर्टकट शॉर्टकट के चक्कर में, वो जो बेसिक equation बनाने, वो जो बेसिक सी इक्वेशंस बनती हैं, उन बेसिक सी इक्वेशंस को बनाने के लिए वो जो दिमाग बंद हो चुका है, आज वो दिमाग थोड़ा खुल जाए। तो इस हिसाब से मैंने वो 10-11 क्वेश्चन आज के रखे हैं। हेलो, अ, आर्यन, चलो बताओ। Every week Nobita gets an allowance of P yens, मतलब होगी करेंसी वहां की, इग्नोर करना। आपको ये मत कहना सर बिकॉज मुझे इसका मतलब नहीं पता था इसलिए क्वेश्चन नहीं कर पाया मैं, क्योंकि मुझे इसका मतलब नहीं पता था, ठीक है। करेंसी होगी यार उस कंट्री की, छोड़ो, पी रुपए बोल देना यार, पी रुपीज बोल देना। खैर नोबिता को अलाउंसेस के तौर पे पी रुपए मिलते हैं, a part of which he spend on buying toys and बाकी मूवीज पे। जो कॉस्ट ऑफ बाइंग टॉयज है, राइट, इज 80। अगेन मैं ऑप्शन नहीं दूंगा यार, आज ना ऑप्शन नहीं दूंगा मैं, सारे टीटा फॉर्म में रखेंगे, ठीक है। आ, मैत्री, हाँ मैत्री, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी एंड जिस भी बच्चे को पीडीएफ चाहिए, आ, बता देना, अपना एड्रेस भेज देना, मैं आपको पोस्ट कर दूंगा, मतलब क्या टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा यार, मजाक कर रहा हूँ, टेलीग्राम पे मैं इसकी पीडीएफ शेयर कर दूंगा, ठीक है।
ये मैंने जान चुके हैं यार कि हमारे यहाँ तो
ओके, सो आंसर्स पे आते हैं यार। शुभम का कहना है 90, ओके।
भले लालच के पीछे तो कहेगा तो मुझे पता है यहाँ क्या क्या।
प्रखर ने बहुत प्यारा क्वेश्चन पूछा है कि टीटा का मतलब क्या होता है। वेरी गुड प्रखर, कोई नहीं प्रखर, टीटा का मतलब होता है प्रखर जिसमें ऑप्शन नहीं देंगे वो आपको, ठीक है, आपको ऑप्शन नहीं देंगे। टीटा मतलब वहां पर आपको आंसर टाइप करके आना होगा, ठीक है, आपको आंसर टाइप करना होगा, <coughs> ठीक है प्रखर। अच्छा प्लीज कोई बच्चे यार माइंड मत करना, वो मैं थोड़ा फ्लो फ्लो में, ठीक है, एक्साइटेड मोड पे कुछ एक बातें बोलता हूँ, तो कृपया कोई भी बच्चा पर्सनल ना ले, माइंड ना करे, क्योंकि मैं तो सुधरूंगा नहीं, ठीक है। चलो बताओ यार। अच्छा जापान की करेंसी है, ठीक है, जी की अच्छी है, बिल्कुल कराऊंगा यार कबीर, मैं मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू पे भी बात करूंगा। चलो आंसर पे आ जाए यार, बहुत अच्छे। आ, शुभम का कहना 90, अनन्या 90, अभिनंदन का कहना 90, मीनाक्षी 90, आर्यन 90, शशांक 90,
ये होता है
जयंत बहुत बढ़िया है, बहुत ही अच्छे, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत अच्छे। देखो <clears throat> सही बताऊँ मेरे को ज्यादा फील आता है जब बच्चा टी मतलब बिना ऑप्शन के आंसर करता है ना, तो मेरे को पर्सनली ज्यादा अच्छा लगता है कि हाँ यार बंदे करें ऐसा तुक्केबाजी नहीं कर रहे हैं इसने, ठीक है। चलो कोई नहीं, आ, पिंटू बताता हूं मैं, ठीक है। देखो <clears throat> अब फोकस करना जो मैं बोल रहा हूं, ठीक है। देखो कहता क्या है, जो नोबिता है ना उसको पी रुपए मिले हैं, आपने ऐसे रुपीस बोल दो यार, ठीक है। नोबिता को ना पी रुपए मिले, अब उस पी रुपए में ना, उस पी रुपए में से एक हिस्सा आपको लाइक मान लो सौ रुपए मिले, अब सौ में से कुछ रुपए के आपने टॉयज खरीदे, बाकी के आपने मूवी की टिकट खरीदी, है ना, मूवी की टिकट खरीदी। <clears throat> पहली लाइन क्या लिखी है, कहता है the cost of buying toys, मतलब आपने जितने रुपए के टॉयज खरीदे हैं ना वो अस्सी परसेंट है of the difference in the allowances and watching movies. मान लेते हैं ऐसे आपको समझाने के लिए कि जो टॉयज पे उसने पैसा खर्च किया है वो टी रुपए हैं, जो उसे अलाउंसेज में, नीचे लिख देता हूं थोड़ा बड़ा बड़ा, ठीक है, जो उसने I would say जो कॉस्ट यानी कि जो खर्चा किया है ना, तो पहले तो ये समझते हो उसे अलाउंस कितने मिले, ठीक है। तो मान लो उसे जो अलाउंसेज मिले हैं दैट इज पी, टॉयज पे वो खर्चा करता है टी, टी रुपए टॉयज पे खर्च करता है, और मूवीज पे वो जो खर्चा करता है दैट इज एम। तो पहली लाइन कहता है cost of buying the toys, मतलब टॉयज पे जो खर्चा किया गया है वो अस्सी परसेंट है of the, of the difference in the allowances and watching movies, मतलब कि जो अलाउंसेज उसे मिले थे और जो मूवी पे खर्चा किया उसके डिफरेंस का अस्सी परसेंट। तो मैं ये कह सकता हूं कि जो टॉयज पे खर्चा हुआ है अस्सी परसेंट का फ्रैक्शन कितना होता है, आप कहोगे सर अस्सी परसेंट का फ्रैक्शन फोर बाय फाइव होता है। तो जो टॉयज पे खर्चा हुआ है वो है फोर बाय फाइव किसका डिफरेंस, जो भी उसे अलाउंसेज मिले, अलाउंसेज कितने मिले, पी रुपए मिले थे उसे, और मूवीज पर उसने खर्चा किया है कितना, एम। तो मूवीज और अलाउंसेस के बीच का जो डिफरेंस है उसका फोर बाय फाइव। क्या ये इक्वेशन क्लियर है सभी को, हाँ या ना? हाँ ना बोल दो फटाफट से। क्या ये इक्वेशन क्लियर है सभी बच्चों को? पहली बेसिक सी इक्वेशन मैंने बनाई है, उम्मीद है कि क्लियर होगी, ठीक है, बहुत बढ़िया, अगर क्लियर है। दूसरी इक्वेशन क्या है कि अ, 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 कहां कहता है, हाँ ये रहा, while the cost of watching movies, जो मूवीज पे वो खर्चा करता है वो 83.33% है। भाई 83.33% का फ्रैक्शन क्या होता है, तो आप कहोगे सर 83.33% का फ्रैक्शन होता है फाइव अपॉन सिक्स होता है। कितना होता है, फाइव अपॉन सिक्स, क्योंकि 83.33 है ना, तो इसको आप दो पार्ट में ब्रेक कर लो अपने मन में। अपने मन में आपने क्या करा, 83.33% को ऐसे रीड करा, दैट इज 50% प्लस 33.33%। 50% होता है वन बाई टू, thirty three point three three percent होता है वन बाई थ्री। इसको सम करोगे तो फाइव बाई सिक्स आ जाएगा, ठीक है, फाइव बाई सिक्स आ गया, बहुत बढ़िया जी। तो फाइव बाई सिक्स। अब कहता है कि जो मूवीज पे खर्चा किया गया है वो 83.33% है, मतलब कि फाइव बाय सिक्स है किसका, difference in the allowances and toys पे जो खर्चा किया, यानी कि P माइनस टी। उम्मीद करता हूं कि ये बात आप सबको समझ आई होगी, राइट? बढ़िया है जी, ठीक है। अब आगे सुनना, अब जब इन equation को मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई करूंगा, ठीक है, थोड़ा कर लेते हैं, चलो थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहां जब मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो ये हो जाएगा फाइव टी, ये हो जाएगा फाइव टी, पांच उधर जाके, अच्छा ये चार पी और चार एम, चार एम को इधर ले आओ तो प्लस में फोर एम हो जाएगा and that is equal to four P. एक equation ये बनेगी क्योंकि ये फाइव टी हो गया, ये चार पी माइनस चार एम, तो चार एम उधर जाएगा प्लस का फोर एम, ये बन गई एक equation. यहां से सॉल्व करूंगा तो ये कितना हो जाएगा मेरा सिक्स एम और ये माइनस का फाइव टी इधर आकर के प्लस का फाइव टी हो जाएगा and that is equal to कितना फाइव पी हो जाएगा। कितना हो गया, फाइव पी हो गया। अब जब आप इन दोनों equation को सॉल्व करोगे तो आपको दिख रहा है सर यहां भी फाइव टी यहां भी फाइव टी, तो माइनस कर दो, है ना, फाइव टी से फाइव टी कट जाएगा, सिक्स एम में से फोर एम जाएगा, टू एम आएगा, यहां से पी आएगा। तो आपके जो ये है ना मूवीज, तो मूवीज पे खर्चा कितना हो रहा है, पी बाय टू हो रहा है। और यही एम की वैल्यू पी बाय टू जब आप इस equation में डालोगे, एम की जगह पी बाय टू, तो सॉल्व कर लेना यार, मैं डायरेक्ट लिख देता हूं, टी की वैल्यू क्या आएगी आपकी, that is two P upon five, two P upon five आ जाएगी, सिंपल। अब आप एक काम करो, है ना, अब आप एक काम करो, आ, या तो इन फ्रैक्शंस को ऐड कर लो, फ्रैक्शन को ऐड करके अपॉन में पी कर दो, या आप थोड़ा सेफ खेलना चाहते हो, आप थोड़ा सा सेफ खेलना चाहते हो तो आप एक काम करो, आप जो पी है ना, पी को सौ रुपए मान लो, क्योंकि परसेंटेज में बताना है ना, काइंड ऑफ परसेंटेज बताना है, फ्रैक्शन बताना है, तो जो पी है उसको सौ रुपए मान लो। तो आपने टॉयज पे कितना खर्चा किया होगा, अगर पी की वैल्यू हंड्रेड है तो टॉयज पे कितना खर्चा किया होगा, हंड्रेड का टू बाय फाइव, है ना, two by five into hundred कर लेना, मतलब चालीस रुपए टॉयज पे खर्च किए हैं। और मूवीज पे कितना खर्चा किया होगा, ऑब्वियसली बाकी का <clears throat> दैट इज हंड्रेड का पी बाय टू यानी कि पचास रुपए। तो आपने टॉयज और मूवीज पे कितना खर्चा कर दिया, दैट इज नब्बे रुपए। तो नब्बे रुपए खर्च करें यानी कि नाइन्टी अपॉन हंड्रेड करके मैं बोल सकता हूं कि नाइन्टी परसेंट आपने बेसिकली खर्चा किया है।
भाई चला नहीं पाता।
बताना यार एक बार चैट के थ्रू, आई बात पकड़ में,
बात करना पहले की बात अलग थी, अब अलग है। हाँ उससे ज़रूरी है।
ठीक है। तो मेन देखो सब छोड़ो यार, सब छोड़ो, मैं सही बताऊं ना, जो इसमें मेन खेल था ना वो ये था इन दो इक्वेशंस को बनाना। ये जो दो equation है ना इनको बनाना मेन खेल था। उसके बाद बेसिक कैलकुलेशन है, एक टू वेरिएबल एक टू वेरिएबल। टॉयज का प्राइस मैंने पी के टर्म में निकाला, एम का प्राइस पी के टर्म में निकाला, थोड़ा मैंने सौ ले लिया, मैंने कहा कैलकुलेशन आसान रखते हैं, सौ ले लिया, टॉयज पे चालीस और मूवीज पे पचास, टोटल नब्बे रुपए खर्च हुए, ठीक है। टॉयज और मूवीज पे नब्बे रुपए खर्च हुए। अब नब्बे सौ रुपए मिले थे, सौ में से नब्बे खर्च किए तो नाइन्टी परसेंट,
थोड़ा सा
ठीक है।
क्योंकि जो परवरिश करते रहते हैं।
तो आज के टाइम पे लड़कों से अच्छी लड़कियाँ हैं।
क्लास डेली बेसिस पे नहीं प्रखर, algebra की जो क्लासेस है ना, algebra की क्लासेस वो होती हैं, मैं आपको बता देता हूँ, that is Monday M W F ना, मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे और संडे, ठीक है, आठ बजे क्लास होती है, एट पी एम, ठीक है। चलो समझ आ गया था लास्ट क्वेश्चन सभी को। अब माही आपको क्या पॉइंट समझ नहीं आया? आपने बोला सर लास्ट, मतलब ये समझ आ गया माही, ये जो मैंने कैलकुलेट किया है कि एम की वैल्यू होगी पी बाई टू, ठीक है, एम की वैल्यू पी बाई टू होगी, ये समझ आ गया था।
आगरा आगरा के आगरा के
हाँ जी माही, ये समझ आ गया था,
तो बोलेंगे तो बोला कि मैं तो गाड़ी
ठीक है। तो मैंने क्या करा ना माही, देखो आप दोनों को ऐड भी कर सकते हो माही कि भाई मूवी और टॉयज पे मैंने कितना खर्चा किया, तो P by two plus two P by five इनको ऐड कर लो और अपॉन में पी करके भी कर सकते हो। नहीं तो मैंने सिंपल क्या किया, क्योंकि मुझे परसेंटेज में बताना है ना, तो मैंने जो अलाउंसेज मिले थे उसको सौ रुपये मान लिया। अब सौ में से टॉयज पे कितना खर्चा हुआ है, तो two by five of hundred, two by five of hundred चालीस रुपये होगा, तो मैंने चालीस ले लिया। मूवीज़ पे कितना खर्चा किया है मैंने, तो हंड्रेड बाई टू यानी कि पचास रुपये, तो मूवीज़ और टॉयज़ पे मैंने नब्बे रुपये खर्च कर दिए। तो कितना खर्चा किया आपने, तो आपने नब्बे out of hundred you know यानी कि नब्बे परसेंट खर्चा किया है, इंटू हंड्रेड कर देना जस्ट टू परसेंटेज में दिखाने के लिए, ठीक है। चलो आगे बढ़े, हो जाएगा राहुल, इस मंथ के एंड तक में हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर एक बार आप लोग ट्राई करना।
कभी किसी के आऊँगा तो आपसे मिलूँगा ज़रूर। नहीं नहीं कोई बात नहीं। मैं तो अगर मैं
अच्छा डॉक्टर साहब को दिखा,
मैं आपका नंबर ही रख रहा हूँ।
सही है। <clears throat>
इसलिए तो मेरा बीच में
इतना आसान नहीं होता यार, ये जो राइटिंग है ना, इसको लिखना इतना आसान नहीं होता, बहुत मेहनत चाहिए होती है इसके लिए, ठीक है।
आते हुए मिल गया मुझे, मैंने कहा भैया
कंसिस्टेंटली मेहनत करनी होती है तब जा करके हम ऐसी राइटिंग लिख पाते हैं, तो ईजी नहीं था, ठीक है।
जो भी काम हो
चलो ठीक है, ट्राई करते हैं एक बार।
तो मैं पकड़ लेता हूँ। उसमें नहीं तो शाम को पार्ट टाइम
Hi sir, are you going to teach surds and indices? झील, हाँ बिल्कुल जी कराऊंगा, सर्ट्स इंडाइसेस भी कराऊंगा मैं,
मैं कहता हूँ पार्ट टाइम के अंदर दिक्कत आती हमारा कैसे आ जाएगा।
ठीक है। आ, राज, इस क्वेश्चन की बात करो राज, इसकी फर्स्ट लाइन, इसकी फर्स्ट लाइन में बस ये बोला है कि भाई पांच साल पहले की बात कर रहे हैं, फाइव ईयर एगो, मतलब पांच साल पीछे चले जाओ, अभी दो हज़ार बाईस चल रहा है, दो हज़ार सत्रह में पहुंच जाओ। तो दो हज़ार सत्रह में ऐसे इमेजिन करो कि भाई दो हज़ार सत्रह में, आ, एक फैमिली, उसमें चार मेंबर हैं और उनकी जो एज है ना, एज का जो समय है वो वन ट्वेंटी एट ईयर है। अब दो साल आगे आ जाओ, मतलब दो हज़ार उन्नीस, अब दो हज़ार उन्नीस में क्या हुआ, एक मेंबर, आ, मतलब जो भी है डाई चालीस साल के थे और वो मतलब मर गया जो भी है, और फिर उसके बाद उसी टाइम पीरियड पर एक बेबी भी उस फैमिली में बॉर्न होता है ड्यूरिंग द सेम ईयर। फिर अगले दो साल में एक और मेंबर फैमिली का डाई होता है जिसकी एज चालीस साल है, एंड अगेन एक बच्चा पैदा होता है। अब आपको बताना है कि करंट एवरेज एज जो है चारों मेंबर की कितनी है। अच्छा लास्ट क्वेश्चन, लास्ट में यही था यार कि जो नोबिता है उसको ना पी रुपए मिलते हैं, जैसे नोबिता को जेब खर्चा मिलता है दैट इज पी रुपए। अब नोबिता क्या करता है, उस पी रुपए में से कुछ पैसों के टॉयज खरीदता है, कुछ की मूवीज देखता है, कुछ के, मतलब ऐसा नहीं कि सारे पैसे खर्च कर देता है, जो पी रुपए मिले उसमें से कुछ रुपए के टॉयज खरीदे, कुछ के मूवीज देखी, वो बात थी, ठीक है। अ, प्रदीप कराऊँगा मैं ज्योमेट्री ना, वन शॉट ही रखूँगा जैसे मैंने कहा था, किसी एक दिन लंबा सा मैराथन करेंगे सात आठ घंटे का, और थोड़ा मैं देख रहा हूँ, मतलब रख दूँगा मैं, जल्दी रख दूँगा, मतलब ऐसा नहीं है कि पच्चीस नवंबर को मैं मैराथन रख रहा हूँ, ठीक है, ट्वेंटी सेवन को एग्जाम है और पच्चीस को मैं रखूँगा, ऐसा नहीं होगा, लाइक हफ्ते दस दिन में मैं रख दूँगा। चलो आंसर क्या है यार, आप बच्चों का एक बार बता दो, एवरेज बतानी है, एवरेज बतानी है, एवरेज। आई थिंक कुछ बच्चे सम बता रहे हैं, एवरेज बतानी है, नहीं इसमें नहीं था, इक्कीस नहीं, गलत आंसर है, एवरेज बतानी है अनन्या, और कुछ बच्चे जो आंसर कर रहे हैं मैं उनको रिपीट कर दूँ कि एवरेज बतानी है, एवरेज। अब ठीक है, हाँ तो ये जो है सोमा पॉल, ठीक है, आपका आंसर ठीक है, सेवनटीन सही आंसर है, सत्रह इसका सही आंसर होगा। बात करते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब देखो जैसे कुछ क्वेश्चन होते हैं ऐसे, कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिनमें एक्स नहीं मानना पड़ता, मतलब आज मैंने जो ग्यारह क्वेश्चन रखे हैं उनमें सारे के सारे वो नहीं रखते जिनमें एक्स ही मानना पड़ेगा। भाई कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनमें एक्स नहीं मानना पड़ता, बस डेटा जैसा जैसा कह रहा है वैसा वैसा करते जाओ, ठीक है। सुनना कैसे, और ना साथ साथ सुनना, बस सुनने पे फोकस करना। देखो सबसे पहले काम करो, पांच साल पीछे जाते हैं, ठीक है, पांच साल पीछे चलते हैं। अब पांच साल पहले इस फैमिली में चार मेंबर हैं, कितने मेंबर हैं ध्यान देना, चार मेंबर हैं, और जिनकी टोटल एज है वन ट्वेंटी एट। कितनी एज है? वन ट्वेंटी एट। अब एक काम करो, आफ्टर टू ईयर पे, मतलब ये है, एगो लिख देता हूँ मैं, एगो कितना एगो जाना है, दैट इज फाइव ईयर, पांच साल पीछे चले जाओ, तो पांच साल पीछे चला जाऊँ तो इस फैमिली में जो चार मेंबर है उनकी जो एज है दैट इज, उनकी एज का सम कितना है वन ट्वेंटी एट है। अब पांच साल पीछे है, अब उनसे पांच साल जो पहले का डेटा था अब उससे दो साल आगे आ जाओ। दो साल आगे आने का मतलब है कि अभी ऑब्वियसली आप तीन साल पीछे हो, तो अब ये आफ्टर टू ईयर, तो आप ये देखो कि भाई आफ्टर टू ईयर, ठीक है, रुक जाओ, इसको ऐसे लिखते हैं, 5 ईयर एगो। 5 ईयर एगो ये जो फैमिली है इसमें 4 मेंबर है और इनकी एज का सम कितना है, दैट इज 128। अब आफ्टर 2 ईयर पे आते हैं, आफ्टर 2 ईयर पे। अब आफ्टर 2 ईयर क्या सीन बना वो देखते हैं। आफ्टर 2 ईयर देखो, अगर आप 2 साल आगे आओगे, अब फैमिली में 4 मेंबर है, चारों के चारों दो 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 साल बढ़ गए, मतलब फोर टू जा एट ईयर, 8 साल इस फैमिली की एज बढ़ जाएगी। तो इस फैमिली की एज बढ़ करके कितनी होगी होगी, दैट इज 136। पर क्या हुआ, 136 हो गई, पर इसमें से ना 40 साल का 40 ईयर की एज का एक पर्सन था जो डाई हो गया, यानी कि मर गया। तो अभी 2 साल बाद ये जो फैमिली है उसकी एज कितनी है, दैट इज 96। हालांकि अभी एक बच्चा पैदा हुआ है इस घर में, बट अभी तो वो 0 ईयर का है ना यार, अभी वो 0 ईयर का है, ठीक है। तो पहले 128 ईयर थे, 2 साल आगे आना है तो चारों मेंबर दो दो साल आगे आएंगे, मतलब 8 साल ऐड कर दो 136 ईयर, पर उसमें से 40 साल का एक बंदा हटा दो तो बचे 96 ईयर। अब यहां पर एक बच्चा पैदा हुआ है तो फैमिली में वापस 4 मेंबर हो गए, फैमिली में वापस कितने मेंबर हो गए, 4। अब फिर आफ्टर 2 ईयर आओ, अब फिर वापस 2 साल आगे आ जाओ, आफ्टर 2 ईयर 2 साल आगे आ जाओ। अब देखो मेंबर तो 4 ही हो गए ना फैमिली में, मेंबर जो है वो वापस से 4 हो गए। सर 7 साल बढ़ेगी एज, सर नहीं 8 बढ़ेगी अभिषेक, क्योंकि 2 साल बाद एक बंदा फैमिली में डाई हुआ है, तो चारों बंदे दो दो साल बढ़ गए ना, तो चारों जब दो दो साल बढ़ गए तो 8 साल एज बढ़ गई, वो तो 2 साल बाद खत्म हुआ है, राइट। बात क्लियर है अभिषेक? तो 2 साल तक तो चारों मेंबर बढ़े ना, दो दो साल। अब यहां पे 96 ईयर है, अब यहां पर क्या मेंबर वापस 4 हो गए थे, क्योंकि एक मेंबर कम हुआ है फैमिली में, बट एक बच्चा भी पैदा हुआ है, तो मेंबर वापस 4 हो गए। अब 4 मेंबर 2 साल में कितनी एज बढ़ जाएगी, दैट इज 8। तो अब एज कितनी है फैमिली की, दैट इज 104, 104। लेकिन फिर इसमें से एक 40 साल का बंदा कम हो गया, फिर से एक 40 साल का बंदा कम हो गया, तो अगेन आफ्टर 2 ईयर अब फैमिली की एज कितनी है, 64। लेकिन एक बंदा कम हुआ पर वापस एक और बच्चा फैमिली में पैदा हुआ है, ठीक है, एक और बच्चा। अच्छा, मैं बात चल रही थी 5 साल पहले की, तो 5 साल में 2 साल आगे आगे और 2 साल आगे आगे। अब प्रेजेंट में आने के लिए, प्रेजेंट में आने के लिए अगर आप प्रेजेंट में आना चाहते हो तो आपको 1 साल आगे आना है। अब आपको कितना आगे आना है, प्रेजेंट में आने के लिए आपको 1 साल आगे आना है, आफ्टर 1 ईयर 1 साल आगे आना है। अब फैमिली में वापस 4 मेंबर हो गए, तो 1 साल के अंदर 4 मेंबर 4 साल बढ़ जाएंगे, तो 68 ईयर। तो प्रेजेंट में इस फैमिली की जो एज है ना, टोटल एज, वो 68 है। तो एवरेज एज कितनी होगी, 68 बाय 4 यानी कि 17। कुछ बच्चे यार 7 बोल रहे हैं कि सर 7, सर पर पर्सन 7 साल।
एग्जैक्टली अभी समझ आया क्या? कोई नहीं, दोबारा पढ़ो यार, इतने समझदार आप सब हो कि पढ़ के समझ जाओगे, है ना, इतना आप सब समझदार हो, कोई गलती कर रहे हो लेकिन आप दोबारा पढ़ो। द पॉइंट इज कि यार, द पॉइंट इज कि जैसे मैंने क्या बोला, इसको ऐसे समझ लो आप कि 2000, अ, अभी 2022 चल रहा है ना, अभी 2022 चल रहा है, ठीक है, 2022 चल रहा है, तो मैं बात कर रहा हूं 2017 की। तो 2017 में ये जो फैमिली में कितने मेंबर हैं, 4 मेंबर हैं, मेंबर हैं 4, उनकी एज का सम कितना है 128। अब उसके बाद 2 साल बाद, मतलब 2019 में क्या हुआ, 2019 में 4 में से एक मेंबर कम हो गया, लेकिन एक मेंबर पैदा भी हो गया, तो मेंबर तो वापस 4 हो गए। एज कितनी हो जाएगी, तो 2017 से जब 2019, क्योंकि जो मेंबर मरा है वो 2019 में मरा है, तो 2 साल तक तो उसकी भी एज बढ़ी ना, चारों मेंबर दो-दो साल बढ़े, मतलब 8 साल बढ़ गए, तो कितना हो गया 136 हो गया। अभी फैमिली पूरी 136 की है, बट एक 40 साल का बंदा कम हो गया। तो अब फैमिली में जो 4 मेंबर हैं उनमें 3 पुराने और एक नया बच्चा, नया बच्चा जिसकी एज 0 है, तो आप इसमें से 40 साल का बंदा हटा दो तो कितना हो गया, दैट इज 96। अब 2 साल और आगे आ जाओ, 2021 में आ जाओ। अब 2021 में क्या होगा, फिर इसमें यू नो 2 साल तक फैमिली में 4 मेंबर है तो 8 साल बढ़ गई एज, 104 हो गई, लेकिन फिर मेंबर, एक मेंबर कम हुआ लेकिन एक और बच्चा पैदा हो गया, मेंबर फिर से 4 हो गए। तो यहां पर क्या हुआ, एक 40 साल का बंदा गया तो कितने हो गई थी, 64 एज हो गई। अब 2022 में आना है, अच्छा मेंबर वापस 4 हो गए तो 4 ऐड कर दो, यानी 2022 में जो एज है चारों मेंबर की 68 है, तो एवरेज क्या हो जाएगी 68 बाय 4 यानी कि 17। नहीं नहीं, जो पुराने 5 साल है ना उससे 2 साल आगे आना है। अच्छा यहां पे कंफ्यूज हो सारे, ये ना पहले इसने क्या बोला 5 ईयर एगो, पहले 5 साल पीछे जाना है, 5 ईयर एगो फैमिली में सब 128 के थे, 2 ईयर लेटर, तो वो पहले 5 साल पीछे जाना है, फिर वहां से 2 साल आगे आना है, फिर वहां से 2 साल आगे आना है, ये स्टेटमेंट कह रही है। लास्ट में 4 मैंने इसलिए ऐड किया अंकित, इसलिए ऐड किया है क्योंकि 2021 से अब आपको 2022 पर आना ना, पहले 2017 में थे 5 साल पीछे गए, फिर 2 साल आगे आए, फिर 2 साल आगे आए, तो अब तो 1 साल आगे आओगे ना, अब तो एक ही साल आगे आना है, तो एक साल में 4 मेंबर की 4 बढ़ेगी, 68 हो जाएगा। समझ गए ना अंकित, समझ लो। तो इसलिए आज मैंने सारे ऐसे क्वेश्चन रखे हैं, फील आए मतलब करके, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन बताओ, ये तो हालांकि टुच्चा सा क्वेश्चन है यार, ये इतना बढ़िया नहीं है। बिल्कुल पहले 5 साल पीछे जाना है, फिर 2 साल आगे, 2 साल आगे, फिर 1 साल आगे, ठीक है। चलो अगला करो, यहां पर देखो आ, अमित सौरभ विकास जो हैं, प्रेजेंट एज इनकी 100 साल है, लेकिन 6 साल पहले, 6 साल पीछे जाना है। अब 6 साल पहले अमित की एज क्या थी, हाफ थी सौरभ की एज की, and 1 less than half the age of Vikas. Present में सौरभ जो है वो विकास से कितना बड़ा है?
रीजनिंग के क्वेश्चन टीटा फॉर्म में रखेंगे। अ, वगीश, वगीश मैं अभी आपको पर्सनल मैसेज करता हूँ, ठीक है। हाँ पूछो आशीष, अगर ऐसा कोई क्वेश्चन हुआ जिसे मैं शॉर्ट में आंसर कर सकता हूँ तो मैं ज़रूर कर दूँगा। हेलो अनुज, क्या आंसर क्या आया? देखो यहाँ पर सुनना, <coughs> छह साल पीछे चलते हैं पहले तो। छह साल पहले अमित, सौरभ, विकास की जो एज का सम होगा, छह साल पहले इनकी एज का जो सम होगा, पहली बात वो तो होगा 84 होगा, नहीं 82 होगा, क्योंकि अभी इन तीनों की एज का सम कितना है, अभी इन तीनों की एज का जो सम है वो कितना है, दैट इज 100 साल। तो अपन एक काम करते हैं, 6 ईयर एगो चलते हैं, यानी कि पीछे चलते हैं, 6 साल पीछे चलते हैं। तो जब आप 6 साल पीछे जाओगे तो 100 में से तीनों बंदे 6-6 साल आप कम कर दो तो कितना होगा, 82 होगा। मैंने 82 लिख दिया, ठीक है। अब आगे सुनना, यहां पर क्या कहता है, अमित की जो, अभी देखो कोशिश हमेशा ये होनी चाहिए कि मैं एक ही वेरिएबल पकड़ के चलूं। अमित की एज हाफ है सौरभ की एज की, और जो अमित है उसी की एज की बात हो रही है, और जो अमित है वो एक कम है विकास के हाफ से, ऐसा कुछ है, है ना। तो अमित को पहले कंपेयर किया सौरभ से, फिर अमित को कंपेयर कर रहा है विकास से, तो जो कॉमन पॉइंट है वो अमित है। तो एक काम करो, अमित को एक्स मान लो कि अमित एक्स ईयर का है। अब यहां पर अमित अगर सौरभ का हाफ है, अमित सौरभ की एज का हाफ है, तो इसका मतलब सौरभ उसकी एज का डबल होगा, यानी कि टू एक्स होगा। अब यहां पर बोला, अब एक काम करते हैं, यहां पर आते हैं। इसने एक बात बोली थी कि जो अमित है वो कितना बोला, 1 less than half the age of Vikas, मतलब विकास की एज के हाफ से एक कम है, ऐसा कुछ बोला मैंने। जो अमित की एज है वो विकास के आधे से एक कम है। अमित को मैंने एक्स मान रखा है, है ना। तो विकास की एज कितनी हो जाएगी, तो विकास की एज यहां पर कितनी हो जाएगी, दैट इज, ध्यान से देखना, ये हो गया मेरा, ऐसे लिख देता हूं, that is Vikas minus two upon two, तो ये हो जाएगा मेरा दैट इज विकास की एज हो जाएगी यहां से टू एक्स प्लस टू हो जाएगी, two x plus two, right. तो यहां पर आप लिख दो that is two x plus two. क्या ये बात समझ आ गई सबको, टू एक्स प्लस टू।
अब यहाँ पे कितना हो गया, दो दो चार और एक पांच, फाइव एक्स, ये टू उधर जाएगा एट्टी, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सोलह, एक्स की वैल्यू सोलह आ गई, एक्स की वैल्यू सोलह है। अगर एक्स की वैल्यू सोलह है तो जो अपना, अ, सौरभ है वो कितना, अभी मैंने क्या बोला, प्रेजेंटली राइट now सौरभ विकास से कितना यंग है, तो सौरभ की एज कितनी हो जाएगी, दैट इज टू इंटू सोलह यानी बत्तीस साल, लेकिन ये है छह साल पहले की एज, सिक्स ईयर एगो की बात चल रही है कि छह साल पहले सौरभ बत्तीस साल का था और जो अपना विकास है वो था टू इंटू सोलह प्लस दो यानी कि चौंतीस साल। अब एक बात बताओ, एक सिंपल सी बात है, कई बच्चे से प्रेजेंट एज पे लाएंगे, जरूरत नहीं है। अगर छह साल पहले इनमें जो एज डिफरेंस है, मतलब ये इससे कितना यंग है, दैट इज दो साल, तो भाई अगर छह साल पहले दो साल यंग था तो आज भी तो दो साल होगा। यार मेरा भाई जब मैं पैदा हुआ था मुझसे पांच साल बड़ा था, आज भी तो मुझसे पांच साल बड़ा है, राइट ना। दो बंदों का एज गैप तो हमेशा सेम रहता है, ऐसा नहीं होता ना एक तेजी से बढ़ रहा है एक धीरे धीरे बढ़ रहा है। तो अगर छह साल पहले दो साल का गैप था तो अब भी दो साल का होगा। सर मैं आपकी रिकॉर्डिंग देखता हूं ओनली। अच्छा आशीष, नहीं आशीष, कई बच्चे ऐसे हैं जिनका लाइव क्लास के साथ टाइम मैच नहीं हो पाता है, दैट्स वाई वो बच्चे रिकॉर्डिंग प्रेफर करते हैं। डन है, बात क्लियर सभी बच्चों को? <clears throat> बढ़िया है एमर, चलो म-, सही है, नेक्स्ट करो, इसको ट्राई करो, ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। टेलीग्राम पे हो सकती है ऑब्वियसली, जब मैं फ्री हूंगा तो मैं फॉर श्योर आपसे बात करूंगा। आई होप यार लास्ट क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं आई होगी, आप सबको समझ आया होगा बड़े प्यार से, ठीक है। सर विकास की equation two x plus one क्यों नहीं है? क्योंकि उसमें ना, अ, अंशु, अंशु उसमें ना अंशु, ये मुझे पता है बच्चे गलती करते हैं वन को इधर लाके। अंशु देखो क्या होता है ना, जैसे ये जो equation मैंने लिखी है वो मुझे पता था कुछ बच्चों को इसमें दिक्कत आएगी, ठीक है। देखो यहाँ पे ना अंशु ये है पॉइंट कि जो आपका अमित है, ठीक है, जो अपना अमित है उसके बारे में बोला गया है कि वो विकास के हाफ से एक कम है। अब बच्चे गड़बड़ पता है क्या करते हैं, टू को लाके यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं, ऐसे लिख देंगे two A V minus one और ये टू ए प्लस वन होगा, ऐसे नहीं होता, ठीक है। ये टू जब इधर मल्टीप्लाई होगा ना तो जो आपका राइट हैंड साइड है ना, पूरी राइट हैंड साइड के साथ डिवाइड में होना चाहिए। मतलब अगर ये equation ऐसी होती ना, that is A is equal to V minus one upon two, तो ये आप सही कर रहे हो, तो ये आपने सही किया है। दोनों equation में फर्क है, ये और ये equation दोनों अलग है। इसमें क्या करना पड़ेगा, या तो पहले माइनस वन को इधर लाओ तो ये ए प्लस वन होगा वी बाई टू, फिर जब टू इधर मल्टीप्लाई होगा तो ये टू ए प्लस टू बनेगा, और ए मैंने एक्स ले रखा है तो इसलिए टू एक्स प्लस टू। समझ गए, समझ गए सभी बच्चे? अभिषेक आपका कहना है can not be less than एक सौ तेरह रुपए।
अभी समझ आ गया अंशु आपको? ठीक है, राज आपका कहना है एक सौ तेरह रुपए, क्या बात है यार, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे। कई बच्चों ने जिन्होंने एक सौ तेरह बोला, बहुत बढ़िया जी, ठीक है। समझते हैं, कहता है Ravi has a certain number of note. Ravi के पास क्या है, <clears throat> कुछ सर्टेन नंबर ऑफ नोट है, एक रुपए, दो रुपए, दस रुपए के। The ratio of the number of rupee one note and that of rupees two के नोट, वो फाइव फोर के रेशो में है ना। जो एक रुपए के नोट है और जो दो रुपए के नोट है, ठीक है, उनका रेशो क्या है, दैट इज फाइव फोर है। और कहता है जो दस रुपए के नोट है is more than, is more than the total number of एक रुपए और दो रुपए के नोट। मतलब एक रुपए और दो रुपए के जो नोट है, दस रुपए के नोट उससे ज्यादा है। तो यहां पर आप ये मान लो अगर कि सर जो एक रुपए के नोट है, अगर आप सिंपल बोलो कि सर जो एक रुपए के नोट है अगर वो फाइव एक्स है तो दो रुपए के नोट कितने होंगे, फोर एक्स, क्योंकि फाइव फोर के रेशो में। तो जो दस रुपए के नोट है, दस रुपए के नोट, वो इनका जो सम होगा पांच और चार नौ, नाइन एक्स से ज्यादा होगा। भाई अगर एक रुपए के नोट फाइव एक्स है और ये फोर एक्स है तो जो दस रुपए के नोट है वो उससे नाइन एक्स से ज्यादा ही होंगे, राइट ना। अब आपको क्या करना है, आपको ना ये बताना है कि रवि के पास जो वैल्यू है वो इतने से कम नहीं हो सकती। आपको बताना है कि रवि के पास जो टोटल अमाउंट है वो भाई इतने से कम नहीं हो सकता। मतलब कहीं ना कहीं आपको मिनिमम वैल्यू पे जाना है, यस और नो। भाई आपको मिनिमम पे ही तो जाना है ना। अगर आपको किसी चीज का आंसर करना है कि भाई ये जो फलाना वैल्यू है ये इससे ज्यादा कम नहीं हो सकती, तो मतलब आप उसकी मिनिमम वैल्यू निकाल लो, मिनिमम। अब मिनिमम वैल्यू कब आएगी, जब आप एक्स की वैल्यू वन लोगे। आप क्या करो, to get minimum value, to get minimum value, minimum value निकालने के लिए एक्स की जगह वन लिख दो, एक्स की जगह वन ले लो। अब अगर आप एक्स की जगह वन लेते हो, अगर आप एक्स की जगह वन लेते हो तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो दस रुपए के नोट है ना, नाइन वन जा नाइन, नौ से ज्यादा है, नौ से ज्यादा, तो इसका मतलब दस रुपए के नोट कितने लोगे, दस, नौ से ज्यादा दस लो, मिनिमम रखना है तो दस लो। अब एक्स की वैल्यू मैंने वन ली है तो एक रुपए के नोट कितने हैं, दैट इज फाइव वन जा फाइव, दो रुपए के नोट कितने हैं, फोर वन जा फोर, ये नोट है। और इनकी वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर मैं वैल्यू की बात करूं तो दस रुपए के दस नोट मतलब सौ रुपए, एक रुपए के पांच नोट पांच रुपए, दो रुपए के ये मतलब आठ रुपए, टोटल बने एक सौ तेरह। तो सबसे मिनिमम वैल्यू एक सौ तेरह आ रही है। तो इसने बोला था कि भाई कौन सी वैल्यू है कि जिससे कम नहीं हो सकता, तो सबसे मिनिमम वैल्यू आ रही है एक सौ तेरह, यानी कि जो उसके पास पैसा है वो एक सौ तेरह से कम नहीं हो सकता। आगे बात समझ में राहुल, रिया, अभिषेक, अंकित, सभी बच्चों को
हाँ ये
यस और नो समझ आया? बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, इसको ट्राई करो।
वो सब यार अभिषेक प्रैक्टिस के साथ इंप्रूव हो जाता है, ठीक है। मैं समझ रहा हूँ अभिषेक, पता है कई दिक्कत जो बच्चे कहते हैं सर mock test में स्कोर नहीं आ रहा उतना, वो इस चीज को पता है मेन क्या होता है ना, टाइमर में डील करना, वो जो 40 मिनट का टाइमर चल रहा होता है वहां पे डील करना काफी बड़ा टास्क होता है, जिसको सिर्फ और सिर्फ इंप्रूव किया जा सकता है नंबर ऑफ mock test दे देकर दे देकर दे देकर, ठीक है। सर लास्ट पॉइंट रिपीट करना प्लीज। सर जो लास्ट पॉइंट है, आ, अली बाबा, जो लास्ट पॉइंट है ना मेरा, वो ये कहना है कि आपको इसने बोला भाई कि भाई इतने से कम नहीं हो सकता, तो मतलब मिनिमम निकाल लो। मिनिमम कब आएगा, जब आप x की जगह 1 लोगे। अब जब आपने x की जगह 1 लिया, x की जगह 1 लिया, तो जो 10 रुपए के नोट है वो नाइन एक्स से बड़ा होगा। अब आप x की जगह 1 लोगे तो नाइन एक्स की वैल्यू 9 हो जाएगी, यानी 10 रुपए के नोट 9 से ज्यादा है। अब 9 से ज्यादा कितने, 10, क्योंकि मिनिमम रखना है। अब 9 से ज्यादा तो आप कह दो सर 50 नोट ले लो, लेकिन मिनिमम रखना है ना, इसलिए 10 लिया मैंने। 1 रुपए के 5 नोट, क्योंकि फाइव एक्स था और ये चार एक्स है ना। तो नोट जो है 10 रुपए, 1 रुपए और 2 रुपए के, अगर आपको मिनिमम आंसर चाहिए तो वो 10 5 4 लेने होंगे, जिसकी वजह से अमाउंट कितना बनेगा, 10 रुपए के 10 नोट कितने रुपए हो गए, 100 रुपए। 1 रुपए के 5 नोट 5 रुपए, 2 रुपए के 4 नोट 8 रुपए, 113 रुपए, ठीक है। डन है, समझ आ गया होगा। इसको ट्राई करना, एक बार इसको ट्राई करो, ठीक है। तो इसको एक बार आप ट्राई करना। इसमें क्या बोला है, अ, a 2 digit number is either formed by adding 7 to 2 times the sum. अब देखो, एक तो ये ध्यान रखना, जब भी ये 2 डिजिट नंबर के क्वेश्चन आते हैं तो हम लोग क्या बोलते हैं ऐसे में कि टेंस प्लेस को आप सबको पता होगा, टेंस प्लेस पे जो नंबर होता है टेंस प्लेस पे उसको हम लोग एक्स लेते हैं, जो वंस प्लेस पे नंबर है उसे हम लोग वाई लेते हैं। तो ऐसे में जो 2 डिजिट का नंबर बनता है, ऐसे में जो 2 डिजिट नंबर बनता है वो क्या बनता है, that is ten x plus Y बनता है। सही बात है, यस और no, ten x plus Y बनता है, राइट। अच्छा मुझे एक बात ये बता दो छोटी सी, इस क्वेश्चन में ये बोला है, क्या कहता है कि जब आप नंबर को रिवर्स करते हो ना तो वो इंक्रीज हो जाता है। क्या बोला है कि जब आप नंबर को रिवर्स करते हो तो वो नंबर इंक्रीज हो जाता है। तो क्या आप इसके बेसिस पे ये बता सकते हो कि x ग्रेटर देन y होगा या y ग्रेटर देन x होगा? ये बताना। अगर ये कह रहा है कि नंबर को रिवर्स करने पे वो नंबर इंक्रीज हो जाता है, डिजिट को रिवर्स करने पे, डिजिट को रिवर्स करने पे वो नंबर इंक्रीज हो जाता है, राइट, तो उसमें x मतलब क्या बड़ा होगा आपके हिसाब से, टेंस प्लेस बड़ा होगा, या वंस प्लेस बड़ा होगा? आपका कहना है कि सर y ग्रेटर होगा, बहुत अच्छे। एग्जाम्पल के लिए यार कोई भी रैंडम नंबर उठाओ, आ, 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 जैसे 35 लेता हूं, अब मैं 35 ले रहा हूं, मतलब टेंस प्लेस को छोटा रखा, वंस को बड़ा। अगर मैं इसको रिवर्स करूं तो 53 बनेगा, मतलब इंक्रीज हुआ। और वहीं अगर आप ले लो 72, रिवर्स करो तो क्या बनेगा, 27 बनेगा, मतलब कि डिक्रीज हो रहा है। तो जो इसने लाइन बोली ना कि आफ्टर रिवर्सिंग द डिजिट, है ना, नंबर इंक्रीज होता है, तो वहां से पता लग रहा है y is greater than x, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। तो जब मैं क्वेश्चन डील करूंगा तो मेरा ये पॉइंट होगा, उसको समझना। तो पहले तो वो सब फॉर्मेलिटी आप सबको पता है कि जो टेंस प्लेस होता है, है ना, उसको हम लोग क्या ले लेते हैं, दैट इज एक्स ले लिया। जो वंस प्लेस होता है उसको मैंने वाई ले लिया। तो जो नंबर बनता है वो कैसे लिखा जाता है, टेन एक्स प्लस वाई। अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या रहा है, a two digit number is either formed by adding seven to two times the sum of the digits. तो जो डिजिट्स का सम है that is x plus y, इसके डबल में जब आप सात ऐड करोगे तो आपको आपका नंबर मिल जाएगा। और नंबर क्या है, टेन एक्स प्लस वाई, यानी ये मिल जाएगा। ठीक है जी बात। फिर इसी तरह एक बात बोली, कहता है और एक और तरीका है कि आप क्या करो, जो इनका डिफरेंस, अब जब देखो डिफरेंस है तो डिफरेंस में डिपेंड करता है आप x माइनस वाई लिखोगे या y माइनस एक्स, लेकिन आप प्रेफर करोगे y माइनस एक्स को, क्योंकि हमें पता है कि y is greater than x, क्योंकि y x से बड़ा है, क्योंकि जो y है वो x से बड़ा है। तो दैट्स वाई मैं यहां पर क्या लिखूंगा, यहां पर क्या लिखूंगा, जिसने बोला ना कि डिफरेंस के चार गुना से, जो डिफरेंस है उसके चार गुना से एक ज्यादा है, है ना। तो एक नंबर आपको कब मिलेगा, जब आप उनके डिजिट के डिफरेंस को चार से मल्टीप्लाई करके वन ऐड करोगे तो आपको नंबर मिल जाएगा। और नंबर क्या है, टेन एक्स प्लस वाई। आई बात पकड़ में सभी बच्चों के? अबुल अभी बताओ, आपने बोला रिपीट करने को, अभी समझ आया? देख लो क्या कोई दिक्कत इसमें अबुल? पढ़ो यार इसको। Tens place x, ones place y, number होगा टेन एक्स प्लस वाई। तो मैंने क्या पॉइंट रखा कि भाई, जो सम है, मतलब एक्स प्लस वाई जो सम है उसके डबल में जब मैं सेवन ऐड करूंगा तो मुझे नंबर मिल जाए, नंबर आ जाएगा, मतलब ten x plus y. Not less than होता तो इक्वल नाइन भी ले सकते हैं। हाँ तब नाइन लेते सौम्य आप, तब नाइन लेते। अच्छा यार, यार चलो मैं इसको सॉल्व कर, मैं ना थोड़ा डायरेक्ट लिख रहा हूँ यार, आप लोग समझ जाना, मैं बस वैल्यू को लेफ्ट राइट कर रहा हूँ और कुछ नहीं है। तो यहाँ पर वही है, जैसे ये कितना हो गया टू एक्स, टेन एक्स में से टू एक्स गया, एट एक्स आ जाएगा। ये टू वाई है, माइनस करोगे तो माइनस का वाई हो जाएगा और इक्वल टू में सेवन। यहाँ से इक्वेशन क्या बनेगी, टेन एक्स में से माइनस फोर एक्स मतलब फोर्टीन एक्स हो गया, और यहाँ पे वाई है, यहाँ पर फोर वाई माइनस करूंगा तो माइनस का थ्री वाई हो जाएगा, राइट, और वन आ जाएगा। इक्वेशन को जब सॉल्व करोगे ना, मैं सीधा लिख देता हूँ एक्स की वैल्यू टू आएगी और वाई की वैल्यू नाइन आएगी। अब अगर एक्स है टू, वाई है नाइन, तो इसका मतलब नंबर क्या है आपका, जो नंबर है वो है ट्वेंटी नाइन।
How ten x plus y, ऐसे लिखते हैं यार प्रखर, ऐसे ही तो लिखते हैं। क्या होता है ना प्रखर, जब कोई नंबर होता है ना आपके सामने, ठीक है प्रखर, जो हम लोग बिल्कुल छोटी क्लासेस में हमें सिखाते थे ना सेकंड थर्ड में, जो वो लोग बताते थे, याद हो ones place, tens place, hundred place, कि एक नंबर को प्लेसेस पे ब्रेक करो। तो जैसे एक नंबर लिखा है सेवन थर्टी टू, तो आता था छोटी क्लासेस में कि प्लेसेस पे ब्रेक करके लिखो। तो हम लोग कैसे लिखते थे, क्योंकि ये हंड्रेड प्लेस पे है, ये टेंस प्लेस पे है, वंस प्लेस पे है, तो हम लोग इसे लिखते थे seven into hundred plus three into ten plus two into one, है ना, ऐसे लिखा जाता है नंबर को जब प्लेसेस पे ब्रेक करते हैं। तो सेवन इंटू हंड्रेड सात सौ, three into ten thirty, two one ज़ा टू, ऐड करोगे सेवन थर्टी टू आएगा। तो किसी भी नंबर को जब प्लेसेस पे ब्रेक करते हैं तो ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है प्रखर, कोई बात नहीं प्रखर, ऐसे छोटी छोटी चीजें होता है यार, कई बार क्लिक नहीं करती। अभी मैंने बताया ना तो वहीं फील आता है कि अच्छा ये करना था क्या सर, ठीक है, डन है, ओके नेक्स्ट पे आते हैं। आ, क्या बोला, आवाज नहीं आ रही है, आनी चाहिए, इसको ट्राई करो एक बार, ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। आवाज नहीं आ रही, ठीक है। आ, पिंटू आपने बोला sir please seven to two clear नहीं हुआ, कौन सा seven to two, adding seven to two times. चलो बाकी बच्चे ट्राई करो। अरे उसमें लिखा था ना कि ऐड करना है सेवन को किसमें, टू टाइम्स, है ना, टू टाइम्स, और टू टाइम्स किस चीज का, डिफरेंस का। तो पहले आपने क्या करना है, हाँ, डिफरेंस था, आई डोंट नो डिफरेंस था, सम था, सम था, सम लिखा था, sum of digits, sum of digits. तो आपने क्या करना था उस, इसमें, ये जो लास्ट क्वेश्चन में लिखा ना, adding, add seven to two times of the sum of digit. अब डिजिट्स आपने ले रखी है एक्स और वाई, तो एक्स और वाई का सम क्या होगा, डिजिट्स का सम क्या होगा, एक्स प्लस वाई हो गया, है ना, डिजिट का sum is x plus y, मतलब जो सम है उसका टू टाइम्स, मतलब उसके डबल में आपको सात ऐड करना है तो आपको नंबर मिल जाएगा। अब डिजिट्स क्या है, एक्स और वाई, तो सम क्या होगा, एक्स प्लस वाई, तो उसके डबल में सात ऐड करोगे तो आपको नंबर मिलेगा, और नंबर है टेन एक्स प्लस वाई। अभी समझ आ गया? नहीं शिवानी, सारी क्लासेस ज्योमेट्री की नहीं है, ज्योमेट्री का मैं मैराथन रखूँगा, वो आपको हेल्प करेगा, ठीक है, ठीक है पिंटू, बढ़िया। चलो हाँ, इसका आंसर बताओ, आया इसका आंसर आप बच्चों का, कि in a given proper fraction if a certain positive number is subtracted from both the numerator and denominator then the fraction become one by two. If this positive number is added to both the fraction become eleven by fifteen. तो व्हाट इज द फ्रैक्शन? तो बताओ फ्रैक्शन क्या है, ओके अभिषेक आपका कहना है फिफ्टीन बाय ट्वेंटी थ्री, प्रखर आपका कहना है सिक्स बाय फाइव। हाँ यूट्यूब पे करूंगा मैं मैराथन एक लंबा सा, ठीक है। अभी फिलहाल में जो आप कर सकते हो आप बच्चे, तो मैंने ज्योमेट्री में जो फॉर्मूला बुक कराई थी उस फॉर्मूला बुक में मैंने हर एक शॉर्ट ट्रिक को एक्सप्लेन किया है और पी वाई क्यूज एटलीस्ट ये दो चीजें तो कर ही लो, ठीक है। बाकी मैं यूट्यूब पे जो मैराथन रखूंगा उसमें सारी वैरायटी कोशिश करूंगा कवर हो जाए, ठीक है। मतलब उस सेशन में मैं अराउंड कोशिश करूंगा पचास से साठ क्वेश्चन कराऊंगा एक दिन में, और वो पचास साठ क्वेश्चन में इस तरह से डिजाइन करूंगा कि हम हर एक पॉइंट के ऊपर बात कर पाए, ठीक है। बट क्या होता है ना यार, ऐसे असाइनमेंट बनाने में टाइम लगता है। अब मैं ऐसे रैंडम कुछ भी आके नहीं पढ़ाना चाहता क्योंकि राइट नाउ अभी आप लोगों का टाइम बहुत मैटर करता है, ठीक है। तो पचास साठ क्वेश्चन क्या रखने चाहिए जिससे कि सारी वैरायटी कवर हो, तो वो सब चीज़ों में थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। हाँ बिल्कुल है सौम्या, मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर रखी है, ठीक है सौम्या, मैंने शेयर कर रखी है। आप एक बार टेलीग्राम पे मैसेज डाल दो कि किसी बच्चे के पास फॉर्मूला बुक की पीडीएफ है तो प्लीज शेयर कर दो, वो आपको कर देंगे। चलो देखें एक बार। बहुत क्या बात है अभिषेक, क्रॉस वेरीफाई कर लिया है, ठीक है। टेलीग्राम या डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, नहीं तो सर्च कर लो unacademy underscore Raman, Unacademy underscore के साथ रमन, ठीक है। यू कैपिटल है और आर कैपिटल है। शिवानी सर्च करो, टेलीग्राम पे सर्च करना, यू कैपिटल रखना, अनअकैडमी, ठीक है, फिर अंडरस्कोर का सिंबल कैपिटल आर के साथ रमन, तो मेरा टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा। लगभग थ्री थाउजेंड सब्सक्राइबर दिखेंगे आपको उस चैनल पे, ऐसे मैं हिंट के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। नहीं मिल रहा, मिलना चाहिए वैसे, डिस्क्रिप्शन में देख लेना लिंक होगा, या मैं करता हूँ अभी शेयर करता हूँ लिंक। चलो इधर आ जाओ क्वेश्चन पे। अब ये जो कह रहा है कि ये जो प्रॉपर फ्रैक्शन है, अब फ्रैक्शन हम लोग कैसे लिखते हैं, जैसे न्यूमरेटर होता है, न्यूमरेटर को एक्स लिया, डिनोमिनेटर को वाई लिया, तो एक फ्रैक्शन कैसे लिखा जाता है, x upon y. यस और नो, बात क्लियर है ना? फ्रैक्शन कैसे लिखते हैं, x upon y. Hello Chhavi, fraction कैसे लिखते हैं, एक्स अपॉन वाई करके फ्रैक्शन लिखते हैं, राइट। तो मान लो एक फ्रैक्शन है that is x upon y, तो कहता है एक पॉजिटिव नंबर को जब आप सब्ट्रैक्ट करते हो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में से, तो फ्रैक्शन बनता है one by two. Numerator x है, एक्स में से पॉजिटिव नंबर को माइनस कर दो, डिनोमिनेटर वाई है उसमें से पॉजिटिव नंबर माइनस कर दो, तो जो आपका फ्रैक्शन बना, ये जो नया फ्रैक्शन बना है x minus p upon y minus p, ये कितना बना है, that is one by two बना है, that is one by two बना है। Equation सॉल्व करता हूं तो ये हो जाएगा two x minus two p, ये वाई माइनस पी, तो टू एक्स वाई को इधर लाके माइनस वाई, वहां माइनस का पी था, माइनस का टू पी, माइनस का टू पी वहां जाएगा तो पी बन जाएगा। ये बन गई पहली equation, ऐसे यहां पे लिख देता हूं, ये बन गई पहली equation two x minus y equal to p, ठीक है, ये पहली equation बन गई। ओके, और दूसरे पे आता हूं मैं। दूसरा ये कहता है कि if this positive number is added to both, अगर ये पॉजिटिव नंबर दोनों में ऐड कर दिया जाए, दोनों में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में ऐड कर दोगे, जैसे कि मैंने x में p ऐड करा y में p ऐड करा, तो फ्रैक्शन बन जाएगा इलेवन बाय फिफ्टीन। इसको जब मैं सॉल्व करूंगा पंद्रह एक्स, ठीक है, ये वहां पे इलेवन वाई जो इधर आकर के माइनस का इलेवन वाई होगा, ये पंद्रह पी वो ग्यारह पी, ग्यारह पी में से पंद्रह पी जाएगा तो ये आ जाएगा मेरा माइनस का फोर पी आएगा। पंद्रह एक्स और माइनस में इलेवन वाई है ना, इलेवन वाई इधर आकर के माइनस का इलेवन वाई, हाँ यही आएगा, माइनस का फोर पी आएगा, माइनस फोर पी आएगा। राइट है जी, बात क्लियर सभी को? ठीक है। अब एक बात देखो, अब आपके सामने दो Linear equation है, दो Linear equation है, बट एक बात देखो ध्यान से सुनना मैं क्या कह रहा हूं। आपके सामने दो Linear equation है, बट इन दो Linear equation के अंदर तीन वेरिएबल है। Linear equation है दो, वेरिएबल है तीन। कैसे कैलकुलेट करूं, कैसे कैलकुलेट करूं? तो देखो मेरे भाई, पहले तो ये समझो कि आपको x और y की इंडिविजुअल वैल्यू नहीं निकालनी है, यस और नो। आपको x की और y की इंडिविजुअल वैल्यू नहीं निकालनी है, आपको x y का रिलेशन निकालना है, आपको रिलेशन निकालना है, x अपॉन y निकालना है आपने। क्या ये बात क्लियर है? दो वेरिएबल, दो equation में तीन वेरिएबल नहीं सॉल्व किए जा सकते, इंडिविजुअल वैल्यू नहीं निकाली जा सकती है, ये तो पक्की बात है। और वो आपसे इंडिविजुअल बोल भी नहीं रहा कि निकालो, वो नहीं बोल रहा कि x और y के इंडिविजुअल आंसर बताओ, वो आपसे x और y का रिलेशन पूछ रहा है कि x अपॉन y क्या होगा। तो आपको राइट नाउ इस equation में p नहीं चाहिए, आपको इस equation में p की जरूरत नहीं है, राइट। कुछ नहीं अंशु सॉल्व किया है, ये हो जाएगा पंद्रह एक्स प्लस पंद्रह पी, ये इधर eleven y plus eleven p, तो पंद्रह एक्स माइनस इलेवन वाई, ये पंद्रह पी इधर आएगा तो माइनस का फोर पी हो जाएगा, वो चीज करिए मैंने। तो आप क्या करो, इस equation में से p को एलिमिनेट कर दो, मतलब ये जो ऊपर equation है ना, इसको चार से मल्टीप्लाई कर दो, इस equation को चार से इंटू कर दो और चार से इंटू करके दोनों equation को ऐड कर दो। इमेजिन करो अगर टू एक्स में आपने चार मल्टीप्लाई किया तो फोर टू जा, फोर टू जा एट एक्स, एट एक्स में पंद्रह एक्स को ऐड करोगे तो ट्वेंटी थ्री एक्स आएगा। चार को जब आप y में मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस फोर वाई, यहां माइनस इलेवन वाई, कितना बन गया माइनस का फिफ्टीन वाई, और ये है चार पी माइनस चार पी जीरो, तो यहां से twenty three x equal to पंद्रह वाई, तो एक्स अपॉन वाई आ जाएगा, दैट इज पंद्रह अपॉन तेईस। तो ये आंसर है, ठीक है। प्रॉपर फ्रैक्शन का मतलब होता है, अब जैसे फ्रैक्शन तो फोर बाय सिक्स भी है पर वो प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है, क्यों? क्योंकि ये कैंसिल आउट होकर टू बाय थ्री बनेगा, ठीक है। <coughs> आ रहा है समझ में? ठीक है, फील आ रहा है, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है सारे, ठीक है, मतलब एकदम ऐसे नहीं कि फटाक से, मतलब सोच ना आपका इंप्रूव कर रहा है कहीं ना कहीं, जरूरत नहीं है पीयूष इसको समझना है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। बाकी यार अगर कुछ बच्चों को नहीं समझ में आता है, आ, मैं पहले तो प्लीज बात को गलत एंगल पे मत लेना, अगर आपको कुछ एक पॉइंट नहीं समझ आते हैं ना तो आप एक काम करना, ऐसे में आप क्वेश्चन को ध्यान रखो और रिकॉर्डिंग ना दोबारा देख लिया करो, आपको समझ आ जाएगा, इतनी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल आते हैं यार, <laughs> क्यों नहीं आएँगे आर्यन, आते हैं, बिल्कुल आते हैं यार। और यही सब क्वेश्चन में बच्चे अटकते हैं क्योंकि वो कोई शॉर्टकट शॉर्टकट करके सोचते रहते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनमें बेसिक सी इक्वेशन बनती है, बस इतना ध्यान रखो। रिया, मैंने वो 50 डेज का टाइम टेबल शो किया था ना, आपने वो देखा है? इसी यूट्यूब चैनल पे एक सेशन आपको दिखेगा और वो जरूर देख लेना अगर आपने नहीं देखा है। उसमें मैंने 50 दिन का पूरा टाइम टेबल शेयर किया था कि कौन-कौन से दिन में आपको कौन-कौन से चैप्टर करने हैं, क्योंकि 50, देखो क्या होता है ना, हम सबके साथ ये है कि जब हमें कोई सामने वाला एक टास्क देता है ना तो हमें ज्यादा फील आता है, पता है, समझ हो रिया? अब मैं आपको बोलूं कि रिया क्या कर रहे हो, जाओ बैठ के अंदर बैठ के पढ़ाई करो, पढ़ने बैठ गए, अब आप पढ़ने बैठ गए, आपने लॉग खोला, पता लगा लॉग चैप्टर खोल के बैठे हो और दिमाग में चल रहा है कि यार मेरी वीआरसी अच्छी नहीं है तो मैं वीआरसी पढ़ लेती हूँ, या वीआरसी लेके बैठे तो डीआई हो गया, मतलब समझ रहे हो, कॉन्सेंट्रेट नहीं होते। लेकिन वहीं कोई मुझे टास्क दे दे कि बेटा इस 4 दिन के अंदर तुझे ये 2 चैप्टर करने हैं, टाइम एंड वर्क और टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस, बाकी सारी क्वांट्स को भूल जा, ठीक है, बाकी पूरी क्वांट्स आपको मतलब नहीं होना चाहिए, आपको मतलब होना चाहिए कि 4 दिन के अंदर मुझे 2 चैप्टर करने हैं। तो इसी तरीके से 50 दिन का प्रॉपर टाइम टेबल मैंने शेयर किया था, उसको फॉलो करके देखो, एक्चुअली बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट आपको दिखेगी, क्योंकि हमें ना वहां पर एक टास्क दिखेगा। हम पूरे 50 दिन का नहीं सोच रहे होंगे, हम सोच रहे होंगे ये 3 दिन का, कि भाई इस 3 दिन में 2 चैप्टर करने हैं। ऐसे मैंने पूरा टाइम टेबल बनाया कि स्टार्टिंग के 3 दिन में क्या पढ़ना चाहिए, अगले 4 दिन में क्या पढ़ना चाहिए, अगले 5 दिन में क्या पढ़ना चाहिए, ऐसे करके। समझ गए मैत्री रिया? तो उसको फॉलो करो, वो एक्चुअली आपको बहुत, मतलब ये 50 दिन ना आप बहुत सही मैनर में यूटिलाइज कर लोगे। दूसरा मेरा सजेशन ये है कि मैंने आपको क्वांट्स का दिया 50 दिन का शेड्यूल। अब कुछ बच्चे लिख रहे थे चैट में कि सर वीआरसी, भाई देखो मेरी वीआरसी इतनी ज्यादा स्ट्रांग है ना, इतनी ज्यादा मेरी वीआरसी स्ट्रांग है कि मैं वीआरसी पे आपको ये सिखा सकता हूं कि कैसे क्वेश्चन को गलत किया जाए। कहने का तात्पर्य है कि मेरी वीआरसी खुद खराब है यार, मैं आपको क्या गाइड करूंगा वीआरसी में, ठीक है। तो इसलिए आप लोग, ठीक है, इसलिए आप लोग क्या करें, जैसे मैंने 50 दिन का क्वांट्स का टाइम टेबल बनाया था ना, उसी तरीके से अगर कोई और टीचर आपको टाइम टेबल नहीं दे रहे हैं तो आप खुद से एक 50 दिन का टाइम टेबल बना लो, ठीक है। प्रखर, ये जो चैनल है ना, ये जो अभी चैनल है, बल्कि अभी देख लो जब तक बच्चे सॉल्व कर रहे हैं, इस चैनल पे जाओ, चैनल पे आप वीडियोस पे जाओ, वीडियोस को थोड़ा स्क्रोल डाउन करो, थोड़ा स्क्रोल डाउन करना, ठीक है। तो ये है चार दिन पहले की वीडियो है, ठीक है। सेवंथ अक्टूबर को मैंने वीडियो डाली थी अप, इसी यूट्यूब चैनल पे, जिसमें मैंने पचास दिन का टाइम टेबल शो किया है। एक है शॉर्ट वीडियो, एक है शॉर्ट वीडियो जिसमें मैंने टाइम टेबल शो किया है, और एक थोड़ी लंबी वीडियो है चालीस मिनट की। पर मेरा सजेशन होगा चालीस मिनट की वीडियो देख लेना, क्योंकि वहाँ मैंने पूरा एक्सप्लेन किया कि मैंने इस टाइम टेबल को ऐसा क्यों रखा है, mock test कब देने हैं, मतलब राइट नाउ ये पचास दिन आप कैसे बेहतर तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो। अगर टाइम निकले तो चालीस मिनट की वीडियो देख लेना, ठीक है। I know कि अब आप कहोगे सर चालीस पचास का अब तो सर फोर्टी सिक्स दिन बचे हैं, फोर्टी सेवन, कोई ना यार दो तीन दिन चलता है, ठीक है, वो टाइम टेबल एडजस्ट कर लेना, ठीक है। चलो आते हैं मुद्दे पे। कई बच्चों के आंसर आ चुके हैं, विच इज गुड। देखो आ, तीन बैग, पांच बुक, नौ कैलकुलेटर इतने रुपए के। अब मान लो बैग एक्स रुपए का है तो थ्री एक्स, बुक वाई रुपए की है तो फाइव वाई, कैलकुलेटर नौ वाई रुपए का है, जेड रुपए का है तो नाइन जेड, तो दैट इज इक्वल टू थ्री। ये तो आई थिंक सभी बच्चों को टुच्चा सा लगा होगा ना क्वेश्चन, इस पे फील नहीं आया ना आप सबको कि सर ये क्या आपने बेसिक सा क्वेश्चन डाल दिया। तो दो बैग दो एक्स रुपए के हैं, दस बुक टेन वाई के हैं, छह कैलकुलेटर सिक्स वाई के हैं। देखो ये क्वेश्चन सिर्फ मेरा डालने का पर्पस ये है कि दो equation वेरिएबल तीन है ना, equation दो वेरिएबल तीन। तो मैं बस आपको इस क्वेश्चन के थ्रू ये आपको बताना चाहता हूं कि जब आपके सामने वेरिएबल होते हैं ज्यादा, equation होती है कम, तो आप इंडिविजुअल आंसर नहीं निकाल सकते। आप ये इंडिविजुअली एक्स वाई जेड आप नहीं निकाल पाओगे, एक्सेप्ट कि बहुत ज्यादा कंडीशनल equation बना दी है। जनरली अगर दो equation है, तीन वेरिएबल है, तो आप तीनों वेरिएबल को इंडिविजुअली कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो ऐसे में एग्जामिनर जो आपसे पूछता है ना, वो कुछ जैसे वो क्या पूछ रहा है, two x plus six y की वैल्यू क्या होगी, तो जो आपसे एग्जामिनर पूछेगा, सॉरी सिक्स जेड की वैल्यू क्या होगी, तो जो आपसे एग्जामिनर पूछेगा ना, वो बहुत ही कुछ ऐसा पूछेगा जो इन दोनों equation से काफी ज्यादा रिलेट हो रहा होगा। तो आपको आंसर किसका बताना है, two x plus six z का, मतलब आपको y का आंसर तो नहीं बताना ना, तो y को एलिमिनेट कर दो, इस पूरी equation को दो से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दो, ठीक है। तो जब आप इसे दो से मल्टीप्लाई करोगे, ये टू थ्री जा सिक्स एक्स, सिक्स एक्स में से टू एक्स गया तो फोर एक्स आ गया, ये हो जाएगा टू फाइव जा टेन वाई, टेन वाई में से टेन वाई कट जाएगा, नाइन टू जा एटीन जेड, एटीन जेड में से सिक्स जेड गया तो बारह जेड, ठीक है। थ्री नाइन एट जीरो में टू मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा आपका एक सौ साठ सेवेंटी एट, यानी seven nine six zero, seven nine six zero में से अगर आप इसको माइनस करेंगे तो थ्री सिक्स फोर जीरो। अब ये आ गया आपके सामने, लेकिन आपको आंसर किसका बताना है, two x plus six z. तो आप कहोगे सर रिलेट हो रहा है बहुत ज्यादा, अगर मैं सर यहां से टू कॉमन निकाल लूं, ठीक है, and that is three six four zero, तो sir two x plus six z का आंसर आ जाएगा वन एट टू जीरो। तो इस क्वेश्चन से मैं आपको बस ये बताना चाह रहा था कि कई बार वेरिएबल कम, equation कम होती है, वेरिएबल ज्यादा होते हैं, इंडिविजुअल वैल्यू नहीं निकालनी होती, वो जो पूछ रहा है वो एक काइंड ऑफ एक रिलेशन पूछता है, जिसे आप सॉल्व करोगे तो आप पहुंच जाओगे रिलेशन पे। डन है, आगे बढ़े, यस और नो?
क्या यहाँ तक बात सभी बच्चों को क्लियर है? ठीक है, वीडियो को लाइक कर देना यार, अगर किसी ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, आ, बस कर देना। अब रीजन वीजन क्या ही बोलूं मैं, ठीक है, आपको ठीक लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। इस क्वेश्चन पे आ जाओ, अच्छा क्वेश्चन है, फील आएगा, ठीक है। तीन क्वेश्चन और बचे, तीन क्वेश्चन और बचे राहुल, अभी तीन क्वेश्चन और है, ठीक है। हाँ अभिषेक पता है क्या, ठीक है अभिषेक पता है क्या, मैं आपको बताता हूँ। जब देखो क्या होता है ना अभिषेक, दो equation होती है और वेरिएबल तीन होते हैं, ठीक है, या मान लो आपके पास तीन equation है, वेरिएबल चार है, तो ऐसे में पता है क्या होता है अभिषेक, इंडिविजुअल आंसर तभी आ सकते हैं जब उन दो equation को बहुत ज्यादा सेट करके दिया गया हो। वो जो दोनों equation है उनको बहुत ज्यादा सेट करके दिया जाएगा ना, तो आप इंडिविजुअल सबकी वैल्यू बता सकते हो, अदरवाइज नहीं बता सकते, ठीक है अभिषेक। डन अभिषेक, क्या कह रहा हूं मैं, इस बात को थोड़ा ध्यान रखना। ऐसे में ना equation बहुत ज्यादा रिलेट करती हैं तो एक अलग बात है। इसका आंसर बताओ यार आप सभी बच्चे, क्या होना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया था कुछ क्वेश्चन मैंने इसमें ऐसे भी रखे हैं कि जिसे बिना एक्स माने किया जा सकता है, ताकि आपके ना क्लैरिटी दिमाग में बने कि कहां एक्स मानना और कहां नहीं मानना है, वो क्लैरिटी बनना जरूरी है, ठीक है। जैसे क्वेश्चन का सॉल्यूशन कराने के बाद आपको एक बात मैं बताऊंगा, उसको ध्यान से सुनना, ठीक है। फिलहाल चलो आप लोग आंसर बताओ क्या होना चाहिए। इसमें कहता है Ratan, Aditya, Kiran, Maya, Monica contested an election, there were 1200 valid vote and no candidate other than these five, इन पांच से अलग कोई कैंडिडेट नहीं है। माया को half the number of vote मिले then Ratan and Aditya got, है ना, रतन और आदित्य के कंपैरिजन आधे वोट मिले। किरण को हाफ वोट मिले हैं then the other four. Ratan, Kiran, Maya, Monica को जो वोट मिले हैं वो ट्रिपल है आदित्य से, और जो रतन है उसे टोटल वोट का वन फिफ्थ मिला है, है ना। तो बताइए कि मोनिका को माया से कितने ज्यादा वोट मिले, ठीक है। तो देखो मैं यहां पर ये कर सकता हूं, पहली बात सुनना, जैसे मैंने पहली लाइन पढ़ी ना तो पांच बंदे हैं, पर पांच में से ना जो पहली लाइन है कि माया को रतन और आदित्य से आधे वोट मिले, तो रतन आदित्य का डेटा तो मैं नहीं निकाल सकता, तो मैंने कहा चल बाद में देखेंगे। मैं आगे बढ़ा, मैंने कहा चलो किरण वाले डेटा पे आता हूं। तो किरण को कंपेयर किया गया, बोला गया किरण को ना आधे वोट मिलते हैं कंपैरिजन टू अदर फोर। तो ये बड़ा आसान हो गया। कैसे सर? किरण जो है उसे जो बाकी के चार बंदे हैं, बाकी के चार बंदे उनके कंपैरिजन आधे वोट मिले, यानी बाकियों को अगर दो वोट मिले तो किरण को एक वोट मिला है, किरण को एक वोट मिला है। तो मैं यहां से बड़े आराम से बता सकता हूं किरण को कितने वोट मिले, that is sir one by three of बारह सौ, बोले तो चार सौ वोट सर किरण को मिले।
किरण को मिले 400 वोट। फिर मैं जब अगली लाइन पे गया, कहता रतन, किरण, माया, मोनिका, इन चारों को आदित्य से ट्रिपल वोट मिले, यानी आदि, आदित्य का कंपैरिजन अदर बंदों से किया गया, तो इनको ट्रिपल वोट मिले आदित्य से, यानी आदित्य को कितने वोट मिले हैं, क्योंकि एनीवेज आदित्य और अदर, अगर आदित्य और अदर लोगों को मिला दूँ मैं तो पाँचों बंदे हो गए। समझ आ रहा है? अच्छा एक बार चैट में बताओ, मैंने पहली लाइन का यूज क्यों नहीं किया, मैंने पहली लाइन से क्वेश्चन को स्टार्ट क्यों नहीं किया, चैट के थ्रू बताना अगर आपको समझ आ रहा है कि मैंने जो पहली लाइन है जिसमें बोला था कि माया को रतन और आदित्य से आधे वोट मिलते हैं, मैंने इस लाइन से क्वेश्चन को शुरू क्यों नहीं किया, मैंने किरण वाली लाइन से क्यों स्टार्ट कर दिया, किरण वाली लाइन से क्यों स्टार्ट किया, माया वाली लाइन से क्यों नहीं किया, बताओ। अंश, अभिषेक, रीजन बताओ यार, ऐसा क्यों? क्योंकि बता रहे हो, क्योंकि जो आपको 1200 पता है ना, आपको पता है कि 1200 टोटल वोट, आप, आपको टोटल वोट पता है, आपको टोटल वोट पता है। ये देखो ना, आपको पता क्या है, आपको राइट नाउ पता है टोटल वोट दैट इज 1200 कि पाँचों बंदों को कितने वोट मिले। आपको राइट नाउ ये पता है कि पाँचों बंदों को कितने वोट मिले। तो मैंने किरण वाला डेटा उठाया क्योंकि किरण का कंपैरिजन अदर लोगों से किया गया है, मतलब ये पाँचों लोगों की बात हो गई यहाँ पे। जब मैंने किरण को कंपेयर किया अदर लोगों से तो मैं पाँचों बंदों की बात कर रहा हूँ और मुझे पता है पाँचों बंदों को 1200 वोट मिले, तो इसलिए मैंने इस लाइन को तुरंत सॉल्व किया। ये वाली जो लाइन है जहाँ पर रतन, किरण, माया, मोनिका को कंपेयर किया आदित्य से, तो पाँचों बंदों की बात होगी ना, और मुझे पाँचों बंदों के टोटल वोट तो पता ही है 1200, इसलिए मैंने उस लाइन को पिक कर लिया, राइट। तो वन बाय फोर ऑफ बारह सौ दैट इज तीन सौ वोट मिले आदित्य को। फिर ऐसे ही आगे क्या बोला कि रतन को वन फिफ्थ वोट मिले हैं देन द अदर। अगेन ये लाइन भी मैं यूज करूँगा क्योंकि रतन का कंपैरिजन अदर बंदों से कर दिया, तो इसको अगेन मैं पिक कर लूँगा क्योंकि पाँचों बंदे हो गए ना, रतन और बाकी के मिला के सारे हो गए। कितने वोट मिले हैं? वन फिफ्थ, मतलब इसे एक तो इन्हें पाँच, तो रतन को कितने वोट मिले? वन बाय सिक्स ऑफ बारह सौ, यानी कि दो सौ वोट मिले, राइट। अब क्या बोला है, कहता है कि ये बताओ मोनिका को माया से कितने ज्यादा वोट मिले, कुछ पता है इस बारे में हमें? चलो माया पे चलते हैं, अब माया वाला डेटा सॉल्व करते हैं। कहता माया को जो वोट मिले थे वो हाफ वोट थे रतन और आदित्य को जो मिले, तो हाफ है किसके? रतन। रतन कहाँ पर है भाई साहब? ये बैठे। रतन को मिले हैं 200 वोट, तो 200 और आदित्य को मिले 300, 200 और 300 का आधा मतलब 250 वोट मिले हैं माया को। तो मोनिका को कितने वोट मिले होंगे? तो 1200 में से ये सारे वोट हटाओ, किरण को मिले 400, आदित्य को मिले 300, रतन को मिले 200, इसको मिले 250, ये सारे वोट हटा दो, 4 3 7 2 9 2 11, 50 वोट मिले मोनिका को। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि मोनिका को माया से कितने अच्छा बाय हाउ, बाय क्या लिखा, how many vote more than Monica. अच्छा माया को मोनिका से कितने ज्यादा वोट मिले हैं, तो आप कह दो सर ढाई सौ में से, अब क्वेश्चन यहाँ से बहुत डिफिकल्ट है, ढाई सौ में से पचास माइनस करना है, बिल्कुल भी आसान नहीं है, बट अगर आप कैलकुलेटर का यूज करोगे तो आप बता सकते हो कि सर दो सौ आंसर होगा। <clears throat> डन है, बात क्लियर राज वगैरह सभी बच्चों को तो देख रहे हो। अच्छा अब मुझे ना आप बताना, अब ना मुझे एक बात बताना आप सभी ब-, कोई ना फालतू का शो ऑफ नहीं करेगा। पहले ही मैं आपको एक चीज पहले ये बता देता हूं, अपने ईगो पे, ईगो वाले मैनर में नहीं कह रहा, लेकिन मेरी बात सुनना, करने को ना मैं भी जितने क्वेश्चन कराए ना आपको, उन्हें मैं बिना एक्स माने कर सकता हूं, बट पता है क्या, वो बहुत जबरदस्ती वाले हो जाएँगे कि मैं जबरदस्ती इस बात के पीछे पड़ गया हूं कि एक्स नहीं मानना है, तो उसको घुमा फिरा के इधर उधर से कर करा के किसी तरह मैं उसे सॉल्व कर दूँगा, लेकिन वो बहुत टाइम टेकिंग होगा, बल्कि उससे बेटर है equation बना दो। अब जो मैं पूछ रहा हूं ना, आप बस मुझे उस बात का आंसर करना, मैं चाहता हूं आप कैलकुलेट नहीं, अपने दिमाग पे जोर डालो और मुझे ये बताओ कि जैसे ये क्वेश्चन है, सुनना बस, ये जो क्वेश्चन है इसमें आपने एक्स नहीं माना, आपने बिना एक्स माने बिना equation बनाए क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया, बिना equation बनाए। वहीं जो एग्जाम्पल के लिए, वहीं जो एग्जाम्पल के लिए लेट्स से सपोज ये क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन था, यहाँ आपने एक्स लिया, इस क्वेश्चन में और लास्ट क्वेश्चन में ऐसा क्या फर्क है कि इधर मैंने equation बनाई पर उस क्वेश्चन में मैंने equation नहीं बनाई, ऐसा क्या फर्क है दोनों क्वेश्चन में? ये जो क्वेश्चन है एज वाला क्वेश्चन, राइट, और अभी जो हमने लास्ट क्वेश्चन किया है, दोनों में ऐसा क्या डिफरेंस है कि मैंने इसमें तो equation बनाई पर उसमें मैंने equation नहीं बनाई थी, ये बताओ जरा। हम्म, नहीं, ऐसा, एक वेरिएबल में मैं लास्ट क्वेश्चन में भी ले सकता था यार, वो बड़ी बात नहीं है। जो एक वेरिएबल है ना वो मैं लास्ट क्वेश्चन में भी ले सकता था, वो मुद्दा नहीं है, वो मुद्दा नहीं है। मैं बताऊँ, देखो अब जो मैं बोल रहा हूँ ना, जो बात मैं बोल रहा हूँ उसको सुनना और अपने दिमाग में जाने देना, ठीक है। जो मैं बोल रहा हूँ उस बात को सुनना और अपने दिमाग में जाने देना। मैं ये बोल रहा हूँ, आप मेरी बात सुनो। मान लो एक क्वेश्चन है जहाँ पर मैंने एक लाइन लिखी है कि age of father is three times, is three times than that of son. Father की एज बेटे की एज का थ्री टाइम्स है, राइट। और एक तरफ मैं लिख रहा हूँ कि age of father, age of father is, is two more than three times the age of son. ये बात जो मैं बोल रहा हूं अपने दिमाग में जाने देना, इसलिए सिर्फ सुनना मैं बोल क्या रहा हूं। ये जो लाइन मैंने लिखी है पहली लाइन, उसमें मैंने बोला बाप बेटे की एज का ट्रिपल है, तो इसका मतलब बेटा अगर एक्स साल का है तो जो बाप मतलब जो पिताजी हैं, सॉरी जो पिताजी हैं वो कितने ईयर के हैं, थ्री एक्स के। अगर आप इसका रेशो निकालोगे तो एक्स से एक्स कट जाएगा, मतलब डेटा आया थ्री वन, डेटा आया थ्री वन। वहीं अगर मैं इसकी बात करूं तो अगर जो बेटा है वो एक्स साल का है तो जो फादर है वो बेटे की एज के three time, three times the age of son, यानी बेटा एक्स का है तो फादर की एज क्या है, पहली बात बेटे के ट्रिपल से दो ज्यादा। अब जरा इसका रेशो निकालो, क्या एक्स से एक्स कटेगा, हाँ या ना? क्या एक्स से एक्स कटेगा? आप कहोगे नहीं सर, आप कहोगे सर नहीं कटेगा। तो कहने का मतलब है, आप ध्यान से सुनना मेरी बात को, जब भी हम क्वांट्स का कोई क्वेश्चन पढ़ते हैं तो उसमें ना अक्सर कंपैरिजंस चलते हैं, एक डेटा को दूसरे डेटा से कंपेयर किया जाता है। बाप की एज बेटे से इतनी है, बेटे की एज बाप से इतनी है, बैट का प्राइस बॉल के प्राइस के कंपैरिजन इतना है, है ना, कंपैरिजन चलते हैं, एक दूसरे, एक दूसरे के साथ कंपेयर किया जाता है चीजों को। एक होता है कंपैरिजन करना, लाइक कि भाई, आ, जो बाप है वो बेटे की एज का 200% है, बाप बेटे की एज का ट्रिपल है, बाप बेटे की एज का थ्री बाय टू टाइम्स है। एक होते हैं ये डेटा, और एक होते हैं जहां पर चीज प्लस माइनस के सेंस में बोली जाती है कि बाप बेटे की एज के ट्रिपल से दो ज्यादा है, बाप बेटे की एज के ट्रिपल से दो कम है। जहां पर चीजें ऐसी बोली जाती है ना कि जैसे जब आपको पढ़ के लगे कि भाई प्लस टू होगा, माइनस टू होगा, तो वहां पर आप बिना एक्स माने नहीं कर सकते। हां, अगर आप उसे जबरदस्ती करना चाहो, जैसे मैंने बोला कि मैं कर सकता हूं बिना एक्स माने, लेकिन वो बहुत जबरदस्ती वाला क्वेश्चन हो जाएगा। क्या ये बात सभी बच्चों के दिमाग में गई, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, ठीक है? क्योंकि इससे आप डिफरेंशिएट कर पाओगे कि भाई ये जैसे ये क्वेश्चन था, अब ये क्वेश्चन क्या था, ये मैंने जो पढ़ा इसमें जहां पर भी मैंने देखा, पहले माया को कंपेयर किया रतन आदित्य से, लेकिन कैसे बोला कि माया को रतन आदित्य के कंपैरिजन आधे वोट मिले, आधे वोट, यू नो टू वन का रेशो। किरण को सभी बंदों के कंपैरिजन चार गुना ज्यादा वोट मिले, फोर वन का रेशो, यानी कि एक एक्स है तो दूसरा फोर एक्स है। रतन, किरण, माया, मोनिका को ट्रिपल वोट मिले हैं आदित्य से, लाइक आदित्य एक्स तो वो थ्री एक्स मतलब ट्रिपल है, राइट, या फिर हाफ है। तो इन सब जगह पे मुझे लगा है बिना एक्स माने हो जाएगा। लेकिन अभी इस क्वेश्चन में मैं ये लिख देता ना कि रतन गॉट, अगर मैं यहां इस क्वेश्चन में ये बोल देता ना कि रतन को सभी बंदों को जो वोट मिले उसके वन फिफ्थ से, सभी बंदों को जो वोट मिले उसके वन फिफ्थ से तीन वोट ज्यादा मिले, रतन को सभी लोगों को जो वोट मिले उसके वन फिफ्थ से तीन ज्यादा वोट मिले, तो मैं इसको एक्स मान के ही करता।
क्या ये बात सबके दिमाग में गई कि कहाँ एक्स मानना होता है, कहाँ एक्स, जहाँ पे श्योरिटी है कि भाई यहाँ एक्स नहीं मानेंगे। हाँ, अब जबरदस्ती की बात हो जाए कि नहीं ज्यादा ही ईगो पे ले जाओ कि आज तो तेरा भाई बिना एक्स मान के ही करेगा, ठीक है, वो वाला ईगो हो जाए तो बात की बात है, अदरवाइज तो कोई लॉजिक नहीं बनता है। यस और नो, बात पकड़ में आ रही है सभी के? स्टेटमेंट में डिफरेंस पकड़ना, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे,
कह रहा दो तो नहीं बन दो कार्ड तो नहीं बन जाएगा।
ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब जैसे ये क्वेश्चन है, मुझे बस इतना बता दो आप लोग चैट में, अगर आपको मेरी लास्ट बात पकड़ में आई है तो जैसे ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, अब इसमें मैं बता दूं, वैसे तो हालाँकि एज का क्वेश्चन होना चाहिए, ये वैसे एज का क्वेश्चन होना चाहिए, ठीक है, इसको हम लोग रेशो पे डील कर सकते हैं बिकॉज ऑफ अ रीजन, मैं बताता हूँ क्या। देखो इसमें कहता है फाइव ईयर एगो, मान लो ये प्रेजेंट डेटा है, ये प्रेजेंट डेटा है, प्रेजेंट डेटा से पाँच साल पीछे चले जाओ माइनस फाइव ईयर, और प्रेजेंट डेटा से पहले तो फाइव ईयर एगो जो फादर की एज है वो कितना बोला है, टू एंड हाफ टाइम्स है बेटे की एज की। अच्छा, तो मतलब जो फादर सन है वो किस रेशो में है, टू एंड हाफ है ना, तो इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि बेटा अगर एक साल का है तो बाप ढाई साल का है, डबल कर दो, पाँच से दो लिख दो, यानी बाप बेटे की एज का रेशो पाँच से दो है। डन है, यस और नो? कराऊँगा यार हर्ष, मैं मतलब एक दो दिन में करा दूँगा, ठीक है। तो अभी पाँच साल पहले बाप बेटे की एज का रेशो फाइव टू है। अब यहाँ पे कहता है, आगे क्या कहता है, फाइव ईयर फ्रॉम नाउ, अब प्रेजेंट से पाँच साल आगे चले जाओ, प्रेजेंट से पाँच साल आगे चले जाओ, तो इसमें बोला है कि जो फादर है वो बेटे की एज का डबल है, ट्वाइस है, मतलब टू वन का रेशो है, राइट, टू वन का रेशो है। तो अगर आप इस क्वेश्चन में देखो, इसमें ना हमें एक बात ये पकड़नी होती है कि जब भी दो लोगों की एज जो होती है ना, एक बात आपको छोटी सी पकड़नी है, क्या कि भाई एज डिफरेंस जो है ना, एज डिफरेंस, एज में जो डिफरेंस होता है वो हमेशा सेम रहता है। मतलब आज से दस साल पीछे जाऊँ तो भी मेरा भाई मुझसे पांच साल बड़ा था, आज से पचास, थोड़ा ज्यादा हो गया, आज से तीन साल आगे चला जाऊँ तो भी मेरा भाई मुझसे पांच साल बड़ा रहेगा। मतलब मेरे और मेरे भाई में जो एज गैप है वो हमेशा सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे जो रेशो है, हम लोग अक्सर क्या करते हैं, रेशो को ही रीड करते हैं। जैसे इस रेशो के हिसाब से मैं ये बोल रहा हूँ कि फादर पांच साल का है तो बेटा दो साल का है, और यहाँ मैं कह रहा हूँ फादर दो साल का है तो बेटा एक साल का है, जबकि यार गैप तो सेम होना चाहिए, एज गैप सेम होना चाहिए। अब यहाँ पर एज गैप कितने का है, यहाँ पर एज गैप है तीन का, यहाँ पर एज गैप कितने का है, वन का, जबकि गैप सेम होना चाहिए। तो कर दो इस वाले रेशो को, इसका गैप एक आप तीन बनाना चाहते हो ना, तो तीन से इंटू कर दो। तो जब आप इसे तीन से इंटू करोगे तो ये बन जाएगा सिक्स और वन। ये क्या बन गया, सिक्स और वन बन गया। डन है बात, सॉरी सिक्स और थ्री हो गया, थ्री वन जा थ्री, सिक्स थ्री हो गया।
ठीक है, यस और नो, बात क्लियर? सिक्स थ्री हो गया। तो अब आप ये देखो सिक्स थ्री हो गया। अब ये आपने पहले रेशोज को सेट किया। जब हम लोग रेशोज को सेट करते हैं फिर हम जाते हैं एग्जामिनर के डेटा पे कि भाई एग्जामिनर के डेटा पे चलते हैं, रेशो तो सेट हो गया। अब आप देखो तो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक में एक्चुअल में कितना फर्क आ रहा है, दस साल का, क्योंकि ये रेशो है पांच साल पहले का, ये है पांच साल बाद का, तो पूरे दस साल का फर्क आ रहा है। बट रेशो वाइज कितना फर्क आ रहा है, कोई भी एक बंदा पकड़ लो, फादर को पकड़ लेते हैं, अभी पांच है और अब कितना है, छह है, पहले पांच और अब छह, तो रेशो वाइज एज कितनी आगे आई है, एक यूनिट, बट एक्चुअल में दस साल। तो एक को अगर दस बनाना है, अगर आपको एक को दस बनाना है तो मल्टीप्लाई कितना करना पड़ेगा, दैट इज दस से करना होगा। तो ये जो पांच है ना, इस पांच में दस इंटू कर दो, यानी कि पचास साल। तो इसका मतलब पांच साल पहले जो फादर है ना वो पचास साल का था और जो बेटा है वो कितने साल का था, बीस साल का था। क्या ये बात समझ आ गई सबको? मतलब अभी क्वेश्चन नहीं खत्म हुआ है, लेकिन मैं एक बात बता रहा हूं कि पहले आपने रेशो को सेट किया, देन कनेक्ट कर दिया। पहले रेशो को सेट किया और उसके बाद आपने उसे कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ठीक है। अब आगे सुनना, लेकिन इसने पूछा क्या, अक्सर ना एंड में कुछ अजीबो गरीब सा ही पूछ लेता है। जैसे कह रहा है कि ये बताओ what would be the ratio of the age of father and cousin sister five year from now. अभी से पांच साल बाद इसके फादर की एज, तो भाई पांच साल बाद, अभी से पांच साल बाद, तो अभी पांच साल पहले वो पचास साल का है, मतलब जो फादर है वो प्रेजेंट से अगर पांच साल पहले की बात करूं पचास साल का है, तो आज से पांच साल बाद वो कितने का होगा, दैट इज फिफ्टी प्लस टेन यानी सिक्सटी ईयर। तो फादर है सिक्सटी ईयर के, और जो कजन है, कजन क्योंकि कजन जो है ना वो पांच साल पहले पैदा हुई है, यानी कजन तो इस पॉइंट पे पैदा हुई है, और ये जो डेटा चल रहा है ना ये, ये चल रहा है पांच साल पहले का डेटा, और आपको प्रेजेंट से पांच साल आगे जाना है, मतलब पूरे दस साल ट्रेवल करना है। तो कजन हो जाएगी जीरो प्लस टेन यानी दस साल की, तो रेशो आ जाएगा सिक्स वन का। डन है ना, अबुल वगैरह जो भी बच्चे हैं। तो एज के जो क्वेश्चन आते हैं ना उनमें अक्सर ना रेशो का गैप सेम कर दिया करो, क्योंकि दो बंदों का एज गैप हमेशा सेम होता है। जैसे पहले फाइव टू था, बाद में टू वन है, तो ये तो एज चैप्टर जब मैं बच्चों को पढ़ाता हूं तो इस दौरान मैं बातें समझाता हूं, ठीक है। अब मैं आता हूं यार आज की क्लास के बहुत बेहतरीन क्वेश्चन पे, जो लास्ट क्वेश्चन है आज का, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है, फील आएगा आप सबको। उससे पहले दो मिनट देना। सबसे पहले तो यार ये अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप सबको पता है कि ट्वेंटी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट चल रहा है, नहीं पता तो सुन लेना। ट्वेंटी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट चल रहा है, फोर्टीन October तक ऑफर वैलिड है, प्लस आइकॉनिक दोनों के ऊपर। तो अगर आप उस कैटेगरी के बच्चों, जैसे cat ट्वेंटी टू आपका टारगेट है, तो cat ट्वेंटी टू आपका टारगेट है, तो आपके पास टाइम कितना बचा, लगभग जैसे फोर्टी फाइव फिफ्टी डेज है अराउंड। तो यार आप ना अपना दो महीने का सब्सक्रिप्शन मेरे हिसाब से ले सकते हो, उससे फायदा ये होगा, चलो क्वांट्स में तो मैं आपको हेल्प कर रहा हूँ, लेकिन जो मेरा क्रैश कोर्स है आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। और साथ ही साथ जैसे कई सारे बैचेज हैं जो कि स्टार्ट किए जा रहे हैं क्रैश कोर्स से रिलेटेड। अब जैसे एल आर डी आई और वी आर सी भी ऑब्वियसली आपको पढ़नी है, तो एक तो ये बैच है, इसी तरीके के एक दो बैचेस और चल रहे हैं हमारी अनअकैडमी ऐप पर जो क्रैश कोर्स है। तो वहाँ क्या होगा कि आप सिस्टमैटिक तरीके में आने वाले 45 डेज सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट चीजें पढ़ोगे जो सिर्फ और सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड होंगी, तो वो आपको बहुत हेल्प करेंगी। तो आप देख लेना थर्टीन अक्टूबर से ये बैच स्टार्ट होना है, ठीक है। पर इनके लिए आपको दो महीने का सब्सक्रिप्शन अगर आप ले सकते हो तो ले लेना, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट उस पर भी मिल जाएगा दो महीने के सब्सक्रिप्शन पे भी। और अगर आपकी नोन में कोई cat 23 का बच्चा है, ठीक है, तो आप उसे सजेस्ट कर सकते हो कि अभी मेरा cat 23 का बैच नेक्स्ट वीक से स्टार्ट हो रहा है, तो स्टार्टिंग से और पूरा ढंग से पढ़े, ठीक है, इधर उधर पैसे खराब करने की जरूरत नहीं है जहां आधा अधूरा पढ़ा देते हैं, ठीक है, ढंग से एक सही जगह इन्वेस्टमेंट हो तो बेटर है, ठीक है। और बाकी जो मेरा रेफरल कोड है यार वो यही है RMN10, ठीक है, मेरा रेफरल कोड है RMN10, मेरा नाम रमन है, उसी का शॉर्ट फॉर्म RMN10, ये मेरा रेफरल कोड है। तो 14-15 तारीख को यार 12 घंटे का मैराथन होने वाला है, अ, top educator, topper, guest speaker सब मिल करके, अ, उसको कंडक्ट करेंगे। एंड 16 तारीख को यार आपका होने वाला AIMT, जिसमें बहुत सारे बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, आप भी करना ताकि एक जेन्युइन रैंक पता लगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, रजिस्टर कर लेना RMN10 रेफरल कोड का यूज करके, ठीक है। ये AIMT का क्यू आर कोड है। और प्लस आइकॉनिक दो हमारे सब्सक्रिप्शन है, फर्क इतना ही है कि प्लस के अंदर आपको मिलता है डिजिटल नोट्स, अनलिमिटेड एक्सेस, पूरी आपका इंटरेक्टिव क्लासेस, वेल स्ट्रक्चर वे में course PDF, open house, community section, live test quizzes, ask का डाउट, मतलब हैंड रेस करो, माइक ऑन करके डाउट पूछ सकते हो। डिजिटल और फिजिकल नोट्स मिलेंगे आइकॉनिक में, जीडीपीआई वैट के लिए प्रिपेयर कराया जाता है, one to one mentorship, live doubt solving session, test analysis, ये सब चीजें, ठीक है। और ये फीस स्ट्रक्चर है, आप नो कॉस्ट ईएमआई मतलब ईएमआई पे भी ले सकते हो, ठीक है।
तो ये सारे इसकी
चलो आते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पे, इसको ट्राई करना,
तुम्हारी आवाज़
थोड़ा सा आई नो लेंदी है, कॉम्प्लिकेटेड है, बट ट्राई करना। Okay Pintu sir, Telegram link send कर दूं। आपने एक काम करो शिवानी, जब तक बाकी बच्चे सॉल्व कर रहे हैं, आप शिवानी एक बार डिस्क्रिप्शन ओपन करो, एक बार वीडियो का ना डिस्क्रिप्शन ओपन करना, तो वहां पर आप देखोगे ना थोड़ा सा नीचे की तरफ इसमें आओगे, नहीं टेलीग्राम लिंक दिया नहीं है क्या मेरा इसमें? फॉलो raman tiwari unacademy है, कॉम्बैट है, नहीं डिस्क्रिप्शन में है नहीं। ओके आप एक काम करो, क्या नाम है,
यार आपकी आपका बिल्कुल
कहाँ पर कह रहे हो, टू मोर,
आपने ध्यान दिया उसके बाद भी वो
मैं देख लेता हूँ एक बार क्वेश्चन की स्टेटमेंट देख लेता हूँ, ठीक है। बाकी टेलीग्राम ग्रुप यार वही है जो मैंने अभी बताया था, या तो आप टेलीग्राम पे सर्च कर लो, दैट इज टाइप करना अनअकैडमी, ठीक है, अंडर स्कोर का सिंबल कैपिटल आर के साथ Raman, R A M A N Raman. या मेरा जो लिंक है ना, लिंक है T dot M E slash Raman underscore ten, ये मेरा टेलीग्राम का लिंक है, T dot M E slash Raman underscore ten, ठीक है। अच्छा रुकना, अब जरा एक मिनट, ये क्वेश्चन में कुछ दिक्कत लग रही है क्या? एक बार रुको मैं चेक कर लेता हूँ। Uh, in a school of X class having 54 student, each one either choose, either choose electronics or coding as the main subject and was either interested in extempore or mini test. ठीक है, मतलब ये मेन सब्जेक्ट है और उसके बाद वो इन दो चीजों में इंटरेस्टेड हो सकते हैं बच्चे, ठीक है। जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है चूजन इलेक्ट्रॉनिक्स टू बाय थ्री, टू थर्ड है बेसिकली नंबर ऑफ स्टूडेंट का। नहीं नहीं ये गलत है, ये गलत है, हाँ अच्छा यार पूछ लिया आपने। एक्सटेम्पोर आर वन बाय टू ऑफ, ये यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया है, एक सेकेंड, ये गलत हो गया यहाँ पे, ठीक है। ये होगा आपका दैट इज, ये लिखा है वन बाय टू लिखा है, चलो मैं यहाँ पे कर देता हूँ, ये यहाँ पर ना वन बाय टू है, हाफ है, हाफ ऑफ द, हाँ total number of student interested in mini test, then what is the maximum number of student who has opted for coding if at least one student is interested in electronic coding extra, मतलब एटलीस्ट एक बच्चा तो इंटरेस्टेड है इस चीज में, ठीक है,
थोड़ी देर पाँच लाख डाल के
ठीक है। चलो देखें एक बार, सुनना बात को, थोड़ा थोड़ा ज्यादा है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड, कोई नहीं, पर आप लोग सुनना बात को, ठीक है। देखो यहाँ पर सीन क्या है, ध्यान से सुनना, मैं ना थोड़ा इस तरह समझाता हूँ तो आप ज्यादा अच्छे से कैच कर पाओगे। देखो यहाँ पर क्या है कि जो दो फिफ्टी फोर बच्चे हैं, ठीक है, आपके ना दो मेन सब्जेक्ट हैं, एक है इलेक्ट्रॉनिक्स और एक है कोडिंग। एक क्या है दैट इज इलेक्ट्रॉनिक्स और एक है कोडिंग, कोडिंग, ठीक है। अब उसमें जो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले बच्चे हैं वो इन दो चीजों में इंटरेस्टेड हो सकते हैं, एक्सटेम्पोर और मिनी टेस्ट। सेम कोडिंग वाला बच्चा भी दो चीजों में इंटरेस्टेड हो सकता है, एक्सटेम्पोर और मिनी टेस्ट। मतलब यहाँ जो बच्चा होगा वो ऐसा होगा जो इलेक्ट्रॉनिक्स ले रहा है और इंटरेस्टेड है एक्सटेम्पोर में, इलेक्ट्रॉनिक्स ली है और इंटरेस्टेड है मिनी टेस्ट में, या कोडिंग ली है इंटरेस्टेड है एक्सटेम्पोर में, कोडिंग ली है इंटरेस्टेड है मिनी टेस्ट में। ये कहानी है, ठीक है। अब यहां पर एक्सटेम्पोर, ठीक है, एक्सटेम्पोर और मिनी टेस्ट, और क्या लिखा है, मिनी टेस्ट, ठीक है, इस पे बात करते हैं। देखो क्वेश्चन में ये बोला गया है, ध्यान से सुनना मेरी बात को, ठीक है। क्वेश्चन में ये बोला गया है कि the number of student who have chosen electronics, जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स लिया है और वो इंटरेस्टेड है एक्सटेम्पोर में, वो 2/3 है number of student who have opted for electronics and are interested in mini test. मतलब जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स लिया और वो मिनी टेस्ट में इंटरेस्टेड है, अगर वो वाई बच्चे हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले बच्चे जो एक्सटेम्पोर में इंटरेस्टेड है वो उसका 2/3 है, मतलब कि टू बाई थ्री वाई है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले टोटल बच्चे कितने हो गए, तो ऐसे इलेक्ट्रॉनिक्स वाले टोटल बच्चे कितने हो गए, टू बाई थ्री वाई और वाई दोनों को ऐड कर दूँ तो five Y upon three, five Y upon three, सही है। आगे सुनो, फिर अगली लाइन कहती है देयर आर, ये हाफ था, ठीक है, दिस वाज हाफ। कहता है they, uh, the student who have interested in extempore, जो एक्सटेम्पोर में इंटरेस्टेड है, the student who are interested in extempore are half of the total number of student interested in mini test, ठीक है। अब ये देखो, कहता है जो एक्सटेम्पोर में इंटरेस्टेड है वो मिनी टेस्ट वालों से हाफ है, मिनी टेस्ट वालों का हाफ है, यानी जो एक्सटेम्पोर वाले बच्चे हैं और जो मिनी टेस्ट वाले बच्चे हैं, तो एक्सटेम्पोर वाले मिनी टेस्ट का हाफ है, मतलब ये 2 है तो ये 1 है, ये 2 1 है, तो इसका मतलब एक्स, अच्छा टोटल बच्चे कितने यार, 54 है, टोटल 54 है, तो एक्सटेम्पोर वाले कितने हो गए, तो आप कहोगे सर एक्सटेम्पोर वाले हो गए, यहां लिख देता हूं ऊपर कि सर एक्सटेम्पोर वाले हो गए that is one by three of fifty four, यानी कि 18। तो एक्सटेम्पोर वाले टोटल बच्चे 18 है, ऐसे आएगा ना एक्सटेम्पोर, टोटल 18 बच्चे हैं, तो मिनी टेस्ट वाले कितने होंगे, 54 में से 18 हटा दो, यानी कि 36 बच्चे, 36 बच्चे। क्या ये बात पकड़ में आ रही है? ठीक है, अगर आप इस इंफॉर्मेशन को भी डिकोड करते हो तो ये बात आएगी। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि then what is the maximum number of student who have opted for coding if at least एक बच्चा इंटरेस्टेड है इलेक्ट्रॉनिक्स, कोडिंग, एक्सटेम्पोर, मिनी टेस्ट सब में। मतलब ऐसा है कि मतलब कोई वैल्यू जीरो नहीं हो सकती। जो ये कह रहा है ना कि बताओ मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी जिन बच्चों ने कोडिंग ली है उनकी, कोडिंग वाले बच्चों की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, अगर कम से कम एक बच्चा तो है जो किसी ना किसी कैटेगरी में जाता है, मतलब आप किसी भी वैल्यू को जीरो नहीं ले सकते, आप किसी भी वैल्यू को जीरो नहीं ले सकते। तो अब एक बात बताओ, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले टोटल बच्चे कितने, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले टोटल बच्चे कितने, फाइव वाई अपॉन थ्री, कितने हैं, फाइव वाई अपॉन थ्री, राइट। तो अगर आपको कोडिंग वालों को मैक्सिमम करना है, अगर आप ऐसे समझो आपको कोडिंग वालों को अगर मैक्सिमम करना है तो इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को मिनिमम करना होगा। इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जितने कम होंगे कोडिंग वाले उतने ज्यादा होंगे, होंगे।
अब यहाँ पर अगर आप देखो तो जैसे y है, अब आपने मान लो फॉर एग्जाम्पल आपने जैसे मिनी टेस्ट है ना, मिनी टेस्ट, अब मिनी टेस्ट में y की जगह मान लो आप वन लेते हो, आपने y की जगह वन लिया तो आंसर आएगा फाइव अपॉन थ्री, लेकिन नंबर ऑफ बच्चे फाइव अपॉन थ्री नहीं हो सकते ना। Y की जगह टू लोगे आंसर टेन अपॉन थ्री, फ्रैक्शन में नहीं हो सकता। Y की जगह थ्री लोगे आंसर क्या होगा, दैट इज फिफ्टीन अपॉन, मतलब पांच। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू है ना, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो मिनिमम है वो पांच तो होंगे ही होंगे, मतलब इनकी मिनिमम वैल्यू पांच है। तो अगर इलेक्ट्रॉनिक्स के मिनिमम बच्चे पांच हैं तो कोडिंग वाले मैक्सिमम कितने हो जाएंगे, दैट इज फिफ्टी फोर माइनस पांच यानी फोर्टी नाइन। देख रहे हो, तो बहुत खतरनाक सा क्वेश्चन था, ठीक है। अब हालांकि आप देखो, अब कुछ बच्चों को आएगा ना फील, अरे सर इतने बड़े क्वेश्चन एग्जाम में थोड़ी आएंगे, पता है मुझे, लेकिन भाई ये देखो ना आपकी सोच इंप्रूव हो रही है, थिंकिंग प्रोसेस बिल्ड हो रहा है मेरा, एक ब्रेन एक्सरसाइज हो रही है, तो उस पर काम करो। ये मत आओगे अरे ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आता, ठीक है, मुझे भी पता है इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं देंगे, फॉर श्योर नहीं देंगे, लेकिन आप इस चीज को समझो। जैसे यहां पर ये समझो कि वो जो लाइन दी थी कि एक्सटेम्पोर और मिनी टेस्ट वाले हाफ हैं, उसका कोई लेना देना ही नहीं है क्वेश्चन से। एक्सटेम्पोर और मिनी टेस्ट वाले हाफ हैं, ये जो मैंने अठारह छत्तीस लिखा इसका कोई सेंस ही नहीं बना। बात तो यही होगी थी कि इलेक्ट्रॉनिक्स वाले फाइव वाई अपॉन थ्री हैं और आपको बताना है कोडिंग वाले कितने होंगे। अब कोडिंग वालों को मैक्सिमम करना है तो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले मिनिमम करने होंगे, राइट। अब इलेक्ट्रॉनिक्स वाले हैं फाइव वाई अपॉन थ्री, अब फाइव वाई अपॉन थ्री की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, पांच होगी। क्यों? क्योंकि y जो है वो मिनी टेस्ट वाले बच्चे हैं, तो y की वैल्यू तो ऐसी लोगे ना, वन टू थ्री फोर, तो थ्री लेने पर आपका फाइव आएगा। समझ आया? आई होप सभी बच्चों को। तो ये थे यार आज के क्वेश्चन, आई होप आप सबको फील आया होगा सारे क्वेश्चन करके। एक सेकंड, ये क्या डाल दिया, अच्छा सुबह वाली पीपीटी कहाँ से आ गई, ठीक है। तो यार बाकी ये थी आज का सेशन, आई होप आपको मजा आया होगा आज के सेशन में। नाम, phone number, email ID, agree to the terms करके डाउनलोड कर लेना नोट्स को, and prepare for the exam in a right way because of such reasons जो आपके सामने मेंशन है। एंड हाँ, ये रहा वो टाइम टेबल जिसकी मैं बात कर रहा था कि पहले तीन दिन में टाइम एंड वर्क लॉग पढ़ना है, अगले चार से आठ दिन में आपको time speed and distance, alligation, sequence series, ये था वो, ठीक है। इसको देख लेना बाद में अच्छे से वीडियो पे। अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन, ये टेलीग्राम ग्रुप है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, कोई भी डाउट है जाके पू-, मतलब पूछ सकते हैं। ये भाई टेलीग्राम ग्रुप का नाम, ठीक है, Unacademy अंडरस्कोर रमन, सर्च करो मिल जाता है वैसे, आई डोंट नो क्यों नहीं मिल रहा आपको, ठीक है। नहीं तो लिंक आप टाइप कर दो T dot M E slash Raman, small में रमन अंडर स्कोर टेन, ठीक है, ये देख लो। और ये मेरा रेफरल कोड है, इसका जरूर यूज कर लेना सब्सक्रिप्शन लेते वक्त, दो महीने का या जित-, जो भी है, और जिससे आपको बीस परसेंट का राइट नाउ डिस्काउंट मिल रहा है, बीस परसेंट अच्छा खासा डिस्काउंट है। तो शुक्रिया आप सभी बच्चों का, वीडियो पसंद आई हो लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन, ठीक है। चलो ओके बाय, हाँ टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। गुड नाइट सभी बच्चों को, और कल मिलते हैं बारह बजे। और कल बारह बजे याद है ना, एलिगेशन के टॉप टेन क्वेश्चन की सीरीज में एलिगेशन के वो सारे क्वेश्चन करेंगे, वो सारे क्वेश्चन करेंगे। कौन से क्वेश्चन करेंगे? सारे क्वेश्चन जो कि हमारे अलग-अलग चैप्टर में, यू नो कि प्रॉफिट एंड लॉस में कौन से क्वेश्चन है जहाँ एलिगेशन लगता है, मतलब अलग-अलग चैप्टर में वो कौन-कौन से क्वेश्चन है जहाँ एलिगेशन लगता है, उसके ऊपर बात करेंगे, ठीक है। चलो ओके बाय, हाँ।